तो अब ये क्वेश्चन देखो, इसमें सिंपल रूल लगा लो, ये ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बन रही है, ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है तो एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई कर दो बस। स्क्रीन नहीं आई सबके पास, नहीं आ रही क्या? स्क्रीन तो आनी चाहिए, आ गई है ना, आ रही है अभी। ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है तो कोस का डेरिवेटिव कर दो माइनस साइन एक्स और pi minus sine two x का derivative pi minus pi minus two x का कितना हो जाएगा देखो, इसका डेरिवेटिव करके और आंसर निकाल दो, माइनस टू, ये आ गया माइनस टू, तो माइनस से माइनस कट गया वन बाय टू, और साइन एक्स, एक्स को पाई बाय टू पुट करोगे तो क्या आएगा one, sine pi by two one, यानी वन बाय टू आंसर आ गया। ये स्क्रीन नहीं आ रही, अभी दोबारा शेयर करते हैं स्क्रीन, दोबारा कर देते हैं। ये देखो, अब देखो किसी बच्चे के पास नहीं आ रही है तो अब बताओ, देखो अब आ गई सब, अभी नहीं आई? ओके ओके, स्क्रीन आपके पास एक बार आप दोबारा ज्वाइन करना, एक बार आप रिज्वाइन करो। क्या बोल रहे हो? एक बार जिस बच्चे के पास नहीं आ रही ना स्क्रीन वो रिज्वाइन कर लो एक बार, तब तक पढ़ाते नहीं, एक दो मिनट कोई बात नहीं, रिज्वाइन कर लो। आगे अपना सब बच्चों के पास जिस जो आगे अब स्क्रीन, ओके ओके, तो अब देखो ये वाला क्वेश्चन, ये तो आसान क्वेश्चन था, ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म थी तो हमने इसको कर दिया सीधा। ये अच्छा क्वेश्चन है, देखो इसमें फर्स्ट टाइम पे आपके माइंड में क्या थॉट आएगा कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। तो देखो नीचे तीन पावर है तो आप है ना एल हॉस्पिटल के बारे में तो सोच भी नहीं सकते, क्योंकि तीन पावर है तो तीन बार डेरिवेटिव कम से कम करना पड़ेगा। आप इसको देखा करो, ये कोस थ्री एक्स है ना, कोस टू एक्स आए, साइन टू एक्स आए या साइन थ्री एक्स आए, कोस थ्री एक्स आए, तो आप उनका फॉर्मूला ओपन करने की कोशिश करो। कोस थ्री एक्स का फॉर्मूला याद करो, क्या होता है, फोर कोस क्यूब एक्स और माइनस थ्री कोस एक्स, ये फॉर्मूला होता है कोस थ्री एक्स का, और प्लस में थ्री कोस एक्स है ही, और नीचे है pi by two minus x का होल क्यूब। अब ये देखो ये टर्म क्या है, कैंसिल हो जाएगी ना, माइनस थ्री प्लस थ्री, तो सिर्फ क्वेश्चन इतना सा बन गया। अब तो x goes to pi by two four cos cube x और upon pi by two minus x का होल क्यूब। अब आप सोचो इस क्वेश्चन में जो है ना, अब क्या करोगे, अभी भी ये जीरो बाय जीरो फॉर्म है, लेकिन मैंने अभी आपको जो रूल बताया था ना उसके अकॉर्डिंग सोचो बस इसमें क्या कमी है। अगर वो आप सोच पाए तो तुरंत आप इसका आंसर ही बता दोगे कि आंसर इसका फोर आ गया। मैंने आपको ये बताया था कि फॉर्मूला अपना, हाँ साइन में चेंज कर लो, है ना, साइन में जैसे ही चेंज करोगे ना क्वेश्चन का आंसर वैसे ही आ जाएगा। कोस को अगर आप साइन बनाओगे तो ये हो जाएगा 90 माइनस एक्स और क्यूब है तो फिर यहाँ पे भी क्यूब ही लिख दो, और pi by two minus x का देखो होल क्यूब। ये फोर तो कॉन्स्टेंट नंबर है, इसको तो कर दो बाहर। Limit x goes to two, और देखो ये सेम है और ऊपर भी क्यूब है नीचे भी क्यूब है, तो आप इसको अपने माइंड में ऐसे रखो pi by two minus x upon pi by two minus x और इसका होल क्यूब है ये। तो अब देखो ये अंदर वाली वैल्यू अब आपको पता लग गया ना वन कैसे होती है, मैंने बताया था आपको कि ये जीरो को अप्रोच कर रही है, दोनों सेम है, तो फोर इंटू वन का क्यूब यानी कि फोर आंसर आ गया। तो वो एक तो बच्चा डायरेक्ट प्रॉपर्टी रटेगा कि sine x by x limit x goes to zero, उसका आंसर वन होता है, तो वो इन क्वेश्चनों में जो है ना गड़बड़ हो जाएगी, फिर इन क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाएगा वो। लेकिन अपने को प्रॉपर्टी याद नहीं करनी, प्रॉपर्टी का मीनिंग समझना है कि उसको अप्लाई कैसे करना है, फिर आपको लिमिट्स के सारे क्वेश्चन आसान लगेंगे ऐसे। अब ये क्वेश्चन देखो, ये बिल्कुल आसान है, sine x minus cos x, तो जीरो बाय जीरो फॉर्म बन रही है। अपने को एक रूल पे स्टिक नहीं होना कि जीरो बाय जीरो नहीं लगानी, अपने को पता है डिनोमिनेटर में पावर वन है, तो जैसे ही डेरिवेटिव करोगे डिनोमिनेटर खत्म हो जाएगा, वन बन जाएगा, तो क्यों ना आप इसमें डायरेक्ट ही एल हॉस्पिटल रूल लगा दो बिना कुछ और कोई बात सोचे। साइन का कोस, कोस का माइनस साइन यानी ये प्लस हो जाएगा, और नीचे कितना हो गया वन। बस अब डायरेक्ट क्या पुट कर दो, वैल्यू पुट कर दो एक्स की pi by four, two by root two, यानी कि रूट टू अपने क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब इस क्वेश्चन में देखो ये भी आपने नीचे क्या है, सिर्फ x माइनस ए दिखाई दे रहा है, x माइनस ए, तो इसमें एल हॉस्पिटल रूल लगा दो, जीरो बाय जीरो फॉर्म है ये। नीचे जब एक डिग्री हो ना तो आप डायरेक्ट एल हॉस्पिटल ही प्रेफर किया करो। साइन का होता है कोस, साइन ए का जीरो। अब इसमें हम गलती कर देते हैं ना, साइन का कोस लिख देते हैं, बट ये साइन ए कॉन्स्टेंट टर्म है। अच्छा इसमें ये भी बता देता हूँ कॉन्स्टेंट टर्म होती कौन सी है, एक्स गोज टू ए, ये जो एक्स होता है ना ये वेरिएबल होता है सिर्फ। अगर यहाँ पे एक्स की जगह वाई भी आ, ए की जगह यहाँ पे वाई भी आ जाता ना, तब भी इसका आंसर क्या होता है जीरो डेरिवेटिव। सिर्फ एक्स वेरिएबल है, बाकी सारी टर्म को आपको कॉन्स्टेंट रीड करना है। और एक्स माइनस ए का होता है वन, तो एक्स को ए पुट करो तो आंसर आ गया आपका कोस ए। तो लिमिट्स में आपको ये बात जरूर ध्यान रखनी है कि इस एक्स के अलावा जितनी भी वैल्यू वहाँ पे आएगी ए बी सी डी कोई भी अल्फाबेट आएगा वो वेरिएबल नहीं कॉन्स्टेंट रीड करेगा।
अब ये क्वेश्चन है डेरिवेटिव का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो ये इसमें जो है ना क्वेश्चन आसान है बट मिस्टेक होने के ज़्यादा चांस रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे ना देखो you into we rule लगेगा, यहाँ पे you into we rule लगेगा, और सबसे बड़ी बात है यहाँ बाहर माइनस का साइन है, तो आपको कभी भी ये मिस्टेक नहीं करनी। माइनस का साइन जब भी हो ना, आप कितनी भी कैलकुलेशन आपकी अच्छी हो, आप बिना ब्रैकेट लगाए इसको सोल्व मत करना, क्योंकि हर बच्चे से गलती हो सकती है। तो अपने को D Y by D X निकालना है। D Y by D X तो आप सबको पता है क्या होता है, D Y by D T, T के रिस्पेक्ट में, और D X by D T. अब बात आती है कि D Y by D T इसका डेरिवेटिव कैसे निकालोगे, यही निकाल देता हूँ मैं। D Y by D T, A बाहर कॉन्स्टेंट है, साइन का तो आसानी से कोस लिख दो आप, माइनस ब्रैकेट लगा के इसको you into we rule से करो। फर्स्ट फंक्शन सेम, कोस का होता है माइनस साइन, और फिर प्लस कोस टी सेम, और टी का कितना होता है वन। बस अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, ए इंटू कोस टी, और देखो ये माइनस हो जाएगा ना, ये प्लस कोस टी है बाहर माइनस है तो माइनस कोस टी हो गया, और माइनस माइनस प्लस क्या हो गया आपका टी साइन टी। तो सिंप्लीफाई करोगे A into T sine T, इस क्वेश्चन का आंसर आ गया, यानी कि D Y by D T आ गया। यहाँ से ऐसे ही आप क्या निकाल लो, D X by D T, A into cos का हो गया माइनस साइन, अब ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि प्लस का साइन है बाहर, तो टी सेम और साइन का कोस, और फिर टी का वन और साइन का साइन हम क्या रखेंगे, साइन टी का डेरिवेटिव साइन सेम रखेंगे, है ना। साइन से साइन कट गया तो आंसर आ गया A into T cos T. तो इसका आंसर आ गया आपका A into T sine T, और ये आ गया A into T cos T. तो ए और टी कैंसिल हो गए, साइन बाय कोस क्या आ गया आंसर, टेंजेंट टी आ गया। आसान सा क्वेश्चन था ये, इस क्वेश्चन का आंसर है टेंजेंट टी। अब आपको पेपर में अगर मान लो ऐसा क्वेश्चन आता है ना, आप खुद देखो ये जो ए बाहर कांस्टेंट है ना, इसका कोई रोल नहीं है। जब डिवाइड करेंगे तो ये ए से ए कट जाएगा, तो मैं कहता हूँ अपने दिमाग में इसको लेके ही मत चलो, इसको ए को पहले से ही क्या कर दिया करो, इग्नोर कर दिया करो। अब ये क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में सिर्फ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक में जो आपने अभी तक ट्रिग्नोमेट्री सीखी है उसमें हमेशा आपको ये बताया जाता है कि जब भी कहीं ट्रिग्नोमेट्री में वन प्लस साइन एक्स आएगा तो उसको आप हमेशा ही क्या लिखोगे, cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। और अगर माइनस आता है बीच में तो आप उसको क्या लिखोगे, cos x by two minus x by two का होल स्क्वायर। अब बस इसके अंदर यही प्रॉपर्टी जो है ना यूज करनी है। तो देख लो, पहले y को सिंप्लीफाई करेंगे हम, cot inverse one plus sine x, one plus sine x को जब आप ये लिखोगे और ऊपर रूट है, रूट से स्क्वायर कट जाएगा तो आंसर क्या आएगा अपना, cos x by two plus sine x by two, और बीच में साइन है प्लस, ये लिखोगे ये क्या है माइनस है, देखो cos x by two minus sine x by two, और डिनोमिनेटर में बिल्कुल सेम है, सिर्फ यहाँ प्लस की जगह क्या कर दो माइनस का साइन कर दो। मैं लिख नहीं रहा, ऑब्जर्व भी कर लेंगे कि क्या आएगा। ऊपर प्लस करोगे तो साइन कटेगा, two cos x by two आएगा, और नीचे माइनस करोगे तो फिर क्या है साइन कट जाएगा, क्या आ जाएगा आपका टू कोस कट जाएगा, two sine x by two आ जाएगा। कोस बाय साइन क्या होता है, कोट होता है, cot inverse cot x by two, तो आंसर आ गया एक्स बाय टू, यानी कि वाई की वैल्यू जो इतनी बड़ी दे रखी थी ना वो हमने छोटा कर दिया इस वाई को एक्स बाय टू, तो d y by d x आ गया वन बाय टू।
तो फ़ंक्शन को सिंप्लीफाई करना ही बहुत बड़ी बात होती है। डेरिवेटिव तो सिर्फ़ लास्ट में एक लाइन का काम होता है। फ़ंक्शन को सिंप्लीफाई करना, और पहली बार हम कब सीखते हैं फ़ंक्शन को सिंप्लीफाई करना? आईटीएफ के अंदर। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन में सिखा दिया जाता है कि इन फ़ंक्शंस को सिंप्लीफाइड कैसे किया जाता है। उसके बाद जो है आप देखो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पेपर में आपके ऐसे क्वेश्चन नहीं आएँगे कि किसी एक लिमिट को ए मान लिया, दूसरे लिमिट को बी मान लिया, क्योंकि ये लेंथी क्वेश्चन, दो, एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन हो जाते हैं। बस मैंने आपको लिमिटेड क्वेश्चन देने थे, इसलिए एक ही क्वेश्चन से मैंने दो क्वेश्चन जानने की कोशिश की। ए की वैल्यू आपको दे रखी है, बी की वैल्यू दे रखी है। आप खुद ट्राई करो कि ए का आंसर क्या आ जाएगा। देखो यहाँ पे, क्योंकि दोनों लिमिट है ना, बिल्कुल आसान है, सिर्फ मैं फॉर्मूले की प्रैक्टिस करवाना चाहता हूँ, इसलिए आप एक बार इसको ट्राई करो। ये क्वेश्चन है, ए की वैल्यू निकाल लो एक बार। A limit x goes to pi by two, तो अभी तो आप इसमें क्या करो, sine two x, sine two x का फॉर्मूला ही खोल दो, क्योंकि नीचे कोस है ना, तो अपने को दिख रहा है कि कोस तो कट जाएगा। साइन टू एक्स होता है two sine x into cos x, और नीचे है cos x, cos x cancel हो गया, एक्स को पाई बाय टू पुट करोगे, साइन पाई बाय टू कितना होता है वन, तो ए तो डायरेक्ट अपना टू आ गया। इसी तरह से बी, बी अब देखो आप क्या लिख सकते हो, बी को ध्यान से सोचो, एक्स पाई बाय टू है, मैं तो कहता हूँ नीचे अगर सिंगल पावर है ना तो आप क्या करो, सीधा डेरिवेटिव लगा दो, है ना, जीरो बाय जीरो फॉर्म है, एल हॉस्पिटल रूल लगाओ, बाकी कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं अपने को। Limit x goes to pi by four, one का जीरो माइनस टेंजेंट का होता है सीकेंट स्क्वायर एक्स, और नीचे होता है वन, बस एक्स को पाई बाय फोर पुट कर दो, सीकेंट पाई बाय फोर होता है रूट टू, और इसका स्क्वायर है तो यानी ये कितना आ गया माइनस टू, ये टू ये माइनस टू, आपसे पूछा है ए प्लस बी, यानी कि two plus minus two, answer आ गया जीरो, ये हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस तरह का क्वेश्चन पेपर में आएगा तो आप देखो क्या सोचोगे पहली बार में। ए का आंसर हम निकालना चाहते हैं पहले। अगर जब तक आपको देखो ये बातें याद नहीं होगी ना तब तक मैथ आपको मुश्किल लगता रहेगा। मैं कहता हूँ आपके दिमाग में हर वक्त होना चाहिए कि साइन स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है और कोस स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है। निकालेंगे कैसे, टू पावर आगे लेके आएँगे, फिर साइन एक्स सेम और फिर साइन का डेरिवेटिव कोस, तो क्या बन जाएगा two sine x cos x. But हमारे को इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए ना कि इसका डेरिवेटिव साइन टू एक्स होता है, ये पता होना चाहिए। ऐसे ही कोस का क्या होता है, माइनस साइन टू एक्स होता है। तो ये डेरिवेटिव दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक एक्स की पावर एक्स का डेरिवेटिव, ये क्या होता है, एक्स की power x into one plus log x. लेकिन पेपर में एक बार क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन ये नहीं थे, ऑप्शन ये नहीं थे, तो आप वन को भी लॉग की फॉर्म में क्या लिख सकते हो, लॉग ही लिख सकते हो, और ये भी क्या है बच्चों, लॉग एक्स है, तो इसको ये लिखा गया था लॉग ई एक्स। और बेस क्या लगाओगे आपको पता है, ई लगाओगे, है ना, क्योंकि लॉग ई बेस लगेगा तभी तो क्या होता है वन होता है ना। तो ऑप्शन में ये था, तो आपको ये देख के घबराना नहीं है, बस इसी को आगे सिंप्लीफाई किया गया है। अच्छा, 2021 के अंदर इंटीग्रेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया कि इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की power x into one plus log x. तो आप अब खुद सोचो आपको याद होगा कि x की पावर x का ये डेरिवेटिव होता है तो एक बच्चा तुरंत आंसर दे देगा कि ये है, और याद नहीं होगा फिर मैं नहीं सोचता कि इस क्वेश्चन को जो है ना सोल्व किया जा सकता है, पेपर में सोल्व नहीं कर पाओगे। तो इसलिए कुछ बातें जो डाटा बहुत ज़्यादा बार यूज होता है ना, आपको हमेशा याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के अंदर जैसे ही हम सोचेंगे भी एल हॉस्पिटल ही लगा सकते हैं, बाकी तो कुछ रूल लगा नहीं सकते, तो एल हॉस्पिटल लगाओ इसमें और छोटा सा क्वेश्चन बन जाएगा, क्योंकि अपने को ना डेरिवेटिव डायरेक्ट याद है, साइन स्क्वायर एक्स का पता है अपने को, तो टू साइन स्क्वायर का होता है sine two x, sine x का होता है कोस एक्स और वन का हो गया जीरो। ऐसे ही टू इसका होता है साइन टू एक्स और माइनस के क्या आ गया थ्री कोस एक्स। अब आप सोच लो, अब क्या जीरो बाय जीरो बन रही है क्या? अब जीरो बाय जीरो बच्चों बनेगी क्या? पाई बाय सिक्स है तो नीचे कितना आ गया आपका sine pi by six, two into pi by three sixty, यानी कि ये बनेगा आपका वन। और cos pi by six, cos thirty नहीं होता ना, कोस थर्टी होता है रूट थ्री बाय टू, मतलब जीरो बाय जीरो फॉर्म नहीं बन रही, तो अब आप क्या करो, डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दो बस, फिर डिनोमिनेटर में जीरो नहीं बन रहा तो नहीं बनेगा। तो pi by six six put करोगे तो ये हो जाएगा आपका पाई बाय थ्री, यानी कि रूट थ्री बाय टू, और plus cos pi by six यानी कि कोस थर्टी, ये होता है रूट थ्री बाय टू, ये हो गया। और टू सिक्सटी यानी कि रूट थ्री बाय टू और माइनस में three into root three by two, ऊपर कितना आ गया रूट थ्री बाय टू, यानी कि रूट थ्री कॉमन लेंगे, one plus one by two, three times three by two आ गया ना, three by two into root three आ गया, three by two into root three, और नीचे वन में से थ्री बाय टू घटाएंगे तो माइनस वन बाय टू, यानी कि minus one by two into root three, root three cut गया, टू से टू कट गया, आंसर आ गया माइनस थ्री, एक आंसर आ गया आसानी से माइनस थ्री। बस कैलकुलेशन अच्छे से करनी है। ऐसे ही आप बी का आंसर निकाल दो। बी तो आसान है, बी में आप क्या करो, वन प्लस कोस और अपॉन में tan square x, limit x goes to pi, one plus cos x और अपॉन में tan square x, tan square x है। तो अब आप ना अपने माइंड से निकालो कि इसका आंसर कैसे निकाल सकते हो। एल हॉस्पिटल से तो हो ही जाएगा, नो प्रॉब्लम। और कोई मेथड सोचो इसका क्या आपको आसान लगता है। One plus cos x upon tan square x, one plus cos, screen नहीं आ रही, स्क्रीन अभी कर देते हैं एक बार और शेयर, रुको एक बार सभी बच्चों के पास से स्क्रीन जाएगी और अब वापस आएगी। अब देखो अब आ गई क्या सबके पास? अब अब आएगी, हो गया। साउंड में भी प्रॉब्लम है, आवाज़ भी अच्छे से नहीं आ रही क्या? देख लो, कई बार है ना कनेक्टिविटी प्रॉब्लम हो जाती है आपकी तरफ से।
है ना? तो अब बताओ बच्चों, इसका लिमिट कैसे निकालोगे इसकी? देखो मेरे को तो ये लगता है कि टेन स्क्वायर एक्स साउंड, बाकी कोई बच्चा बताओ, और किसी के पास भी ऐसी प्रॉब्लम है क्या? और किसी के पास नहीं है तो आप एक आप आप एक बार रीज्वाइन कर लो ना, आपकी तरफ से कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि इसमें ना थोड़ा इंटरनेट फास्ट चाहिए। अच्छा देखो, मैं आपको तरीका बताता हूँ इस क्वेश्चन को करने का। अपने को सिर्फ क्वेश्चन का मतलब क्वेश्चन नहीं समझना, अपने को यहाँ पे ना चीज़ें सीखनी है कि एग्जाम में कोई और कहीं पे भी ये कॉन्सेप्ट यूज होते हैं तो उसको कैसे फटाफट करेंगे। जब तक आपको ये टेन स्क्वायर एक्स दिखाई देगा ना, आपको क्वेश्चन लगेगा मुश्किल, क्योंकि आप टेन स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव भी करोगे तो two tan x into secant square x होएगा, और फिर आप सोचो एक बार और डेरिवेटिव अगर करना पड़ गया ना तो वही हम क्वेश्चन को छोड़ देंगे। लेकिन मैं कहता हूँ अगर टेन स्क्वायर एक्स की जगह एक्स स्क्वायर आपको दिखाई दे फिर आपको वो क्वेश्चन आसान लगेगा, और वो तो हमारे हाथ में है बनाना। एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दो और एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो। अब ये चीज़ क्या होती है आप ये बता दो, इसका आंसर क्या होता है। अभी मैंने जो आपको रोल बताया था ना कि थ्योरम का यूज क्या है, क्योंकि आप ये सोचोगे यहाँ तो पाई है, जीरो नहीं है, लेकिन टेंजेंट जीरो जीरो होता है, टेंजेंट पाई भी तो कितना होता है, जीरो होता है ना। टेंजेंट क्या होता है, साइन बाय कोस, और साइन वन एट्टी की वैल्यू जीरो होती है, कोस वन एट्टी माइनस वन होता है। तो मतलब मैं ये कह रहा हूँ आपको कि limit x goes to pi tangent x upon x का होल स्क्वायर, इसका आंसर भी वन ही होता है ना, वन का स्क्वायर यानी कि वन। तो ये तो गायब कर दो, इसको तो हटा दो यहाँ से। तो क्वेश्चन अपना सिर्फ इतना सा बन गया, one plus cos x upon x square, one plus cos x upon में एक्स स्क्वायर। अब देख लो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो ही आएगा I think है ना, ए प्लस टू बी, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। इसकी एक बार है ना स्टेटमेंट चेक करनी पड़ेगी कि ये एक्स पाई ही है क्या, क्योंकि एक्स अगर पाई होता तो जीरो बाय जीरो फॉर्म नहीं बन रही ना अभी ये। एक बार इस क्वेश्चन को लीव करते हैं, मैं ये देख लेता हूँ कि क्या इसमें ये पाई ही है क्या, इसको छोड़ देते हैं एक बार। ये क्वेश्चन देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें पहले मैं आपको थ्योरम बताता हूँ कि ये थ्योरम कैसे यूज करेंगे। Limit x goes to zero a raise to power x minus one upon x, इसका आंसर आपको याद है क्या, ये लो लोगे होता है, ये लोगे। और अगर हो limit x goes to zero e raise to power x minus one upon x, तो सेम ये देखो यहाँ पे ई है और यहाँ पे ए है, तो इसका आंसर भी log ई होगा, बट log ई वन होता है इसलिए हम इसको सीधा क्या करते हैं, वन करते हैं। बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लिमिट ए की power x minus one upon x, फिर वही बात मैं आपको बता रहा हूँ, ये जरूरी नहीं है कि ये x ही हो, ये दोनों नंबर सेम होने चाहिए एंड गोज टू जीरो होने चाहिए। जैसे मान लो क्वेश्चन ये आ गया कभी, limit x goes to zero a की power sine x minus one upon sine x, तो इसका आंसर भी आप क्या कहोगे, log ए ही कहोगे, क्योंकि देखो ये जब x zero को अप्रोच करता है तो साइन x भी जीरो को अप्रोच करता है, बट ये सेम होने चाहिए दोनों, साइन x है ऊपर तो साइन x, ऐसा नहीं है कि ऊपर साइन x हो जाए और नीचे x हो जाए फिर आप कहो कि ये दोनों जीरो को अप्रोच करते हैं, वो नहीं चलेगा, सेम होने चाहिए और जीरो को अप्रोच करने चाहिए जब x zero को अप्रोच करता है तो। अब इस थ्योरम का यूज करके आप देखो इसको कैसे बनाओगे। मैं यहाँ पे कहता हूँ आपको कि ये सेम होने चाहिए नंबर, ये और ये। आप कहोगे कि टू नीचे बनाया जा सकता है, नो प्रॉब्लम, लेकिन इसको भी तो आप एक्स बना सकते हो ना। ये थ्री की पावर टू और इसकी पावर एक्स लिख दो, इसको ऐसे लिख दो तो ये नाइन की पावर एक्स बन जाएगा, है ना। तो अब हम इसको ए को अलग से सोल्व करते हैं। देखो अब मैं थोड़ा सा आपको हिंट देके छोड़ रहा हूँ, एक बार फिर आप ट्राई करो। नाइन की पावर एक्स, इसी तरह से ये देखना एट की पावर एक्स लिख दे, टू का क्यूब होता है एट, एट की पावर एक्स और अपॉन एक्स। अब आप खुद ट्राई करो कि इस क्वेश्चन को आगे कैसे सोल्व करोगे। एल हॉस्पिटल तो कोई भी बच्चा लगा ही देगा, वो तो आसान है, बट बिना एल हॉस्पिटल के देखो क्या कर सकते हो आप इसमें। बहुत बार आपका सामना होगा ऐसे क्वेश्चन से पेपर में कि एल हॉस्पिटल लगाए बिना क्वेश्चन आसानी से सोल्व हो गए। अपने को ना आप थ्योरम देखो ध्यान से, मैंने आपको थ्योरम के अंदर क्या बताया था, अपने को यहाँ पे माइनस वन चाहिए, किसी भी हालत में अपने को माइनस वन चाहिए, लेकिन यहाँ माइनस वन नहीं है। तो मैं अगर ये बोलूँ कि एक माइनस वन कर दो इसके साथ और माइनस एक माइनस वन इसके साथ कर दो, बताओ हो गया ना एडजस्टमेंट सही, क्योंकि ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। तो अब हम सेपरेट डिवाइड करेंगे, नाइन की power x minus one upon x minus eight की power x minus one upon x. Exam में थोड़े अपने को इतना करना है, एग्जाम में तो अपने माइंड में तुरंत ही क्लिक करेगा कि यहाँ माइनस वन करेंगे, यहाँ माइनस वन करेंगे, और फिर इसका आंसर कितना आ जाएगा लॉग नाइन, और इसका आंसर कितना आ जाएगा लॉग एट, और इसको लिखा जा सकता है लॉग नाइन बाई एट। अब कई बच्चे जल्दबाजी में क्या करते हैं, log nine by log eight, मान लो बी का आंसर ये आ गया और ए का आंसर ये है, तो दोनों इक्वल नहीं है ना। लॉग नाइन बाई एट को सिर्फ हम यही लिख सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अगर लिखना चाहो तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, है ना, लेकिन ये नहीं लिख सकते। तो इसका आंसर आ गया ये। अब बी निकालो, बी का आंसर निकालना तो आसान है, ये अगर आ गया तो आपको सेम वही रूल इसके अंदर हम अप्लाई करेंगे। यहाँ कितना है देखो नाइन की पावर एक्स माइनस वन, नीचे कितना है एट की पावर एक्स माइनस वन। अब आप खुद सोचो अब की बार किस चीज़ की कमी है अपने पास, डिनोमिनेटर में एक्स नहीं है, तो एक एक्स यहाँ लगा दो, एक एक्स यहाँ लगा दो, बात एक ही है। अब ऊपर देखो कितना हो गया लॉग नाइन और नीचे कितना हो गया लॉग एट। तो बी का आंसर ये है, ए का आंसर ये है। आपसे ए प्लस बी पूछा गया है और ए प्लस बी यही आपके ऑप्शन में दे रखे हैं। यहाँ पे मैंने ऑप्शन नहीं डाले बट सीट के अंदर यही ऑप्शन है और यही क्वेश्चन का आंसर है। तो ये तो एक जैसे दो क्वेश्चन को मैं एक क्वेश्चन में मिक्स करके दे रहा हूँ ताकि आपको एक ही क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाए। अब ये क्वेश्चन देखो, लिमिट एक्स गोज टू है five, x goes to five, log x minus log five upon x minus five. मैंने आपको बार बार ये बताया कि अगर आपको एक्स की सिंगल पावर दिखाई देना डिनोमिनेटर में और जीरो बाय जीरो फॉर्म बनती है तो आप और कोई भी रूल बिना सोचे इसमें सीधा ही जो है ना एल हॉस्पिटल रूल लगा दिया करो, क्योंकि ये होता ही सबसे आसान रूल है। लॉग एक्स का डेरिवेटिव हो गया वन बाई एक्स और लॉग फाइव का फिर मैं बता रहा हूँ आपको जीरो होता है ना, और ये वन, एक्स को फाइव पुट करना, आंसर आ गया वन बाई फाइव, ये आंसर आ गया वन बाई फाइव। अब इसके साथ साथ मैं आपको ना एक चीज़ और बता देता हूँ। देखो सब बच्चों को ये रटा होता है कि डेरिवेटिव लॉग एक्स का वन बाई एक्स होता है, बट कभी अगर एग्जामिनर ने चालाकी करके यहाँ पे बेस ई होता है ना, आप हमेशा ध्यान रखना बेस ई होगा तभी ये derivative one one by x होता है, यानी कि ये कब होता है, only when Base is equal to e. फिर बात आती है कि अगर बेस ई ना हो तो क्या करें? If base is not equal to e, अगर मान लो हम ये कहें कि डेरिवेटिव निकालो y equal to log x है, लेकिन यहाँ पे बेस जो है ना फाइव दे दिया और कहे कि फाइंड करो डेरिवेटिव, तो मैंने कहा कि जब तक बेस ई नहीं बनाओगे ना तब तक आपका डेरिवेटिव नहीं आ सकता इस क्वेश्चन का। और मैंने लॉग के अंदर आपको ये बताया हुआ है कि बेस अगर अपने को चेंज करना हो तो फॉर्मूला होता है कि बेस चेंजिंग फॉर्मूला। ये फॉर्मूला बना ही इसलिए है, y को आप ये तो जानते हो ना, ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिख दो आप। अब जो आपका मन करे वो बेस लगा दो ऊपर नीचे। हमारे को क्या चाहिए ई, तो मैं ई लगा देता हूँ। देखो अब ये तो कांस्टेंट वैल्यू है ना, one by log five to the base, ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, बच गया सिर्फ क्या log x और बेस क्या है ई। अब d y by d x निकाल दो, d y by d x ये तो कांस्टेंट वैल्यू है और log x का डेरिवेटिव आप जानते हो कितना होता है वन बाई एक्स, तो आंसर ये आएगा। लेकिन फिर पेपर के अंदर क्वेश्चन आ गया तो इतना बड़ा कौन सोल्व करेगा? देखो वन बाई एक्स तो होगा ही होगा, इसको ऊपर ले जाओ। जब आप पता है कि log नीचे और ऊपर जाएगा ना तो ये बेस और इनपुट आप आपस में इंटरचेंज हो जाएंगे, फाइव की जगह ई आ जाएगा और इसकी जगह क्या आ जाएगा बच्चों, फाइव आ जाएगा। तो इसका आंसर ये आया। अब मैं आपको ऑब्जर्वेशन बताता हूँ कि एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ गया तो आपको बिना कुछ लिखे कितनी आसानी से आंसर बता दोगे। log x का डेरिवेटिव आप सभी जानते हो क्या होता है, वन बाई एक्स, ये लिख दिया मैंने वन बाई एक्स, ये तो लिखना ही लिखना है। फिर क्या एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई करना है आपको log e, यानी कि एक्स्ट्रा मल्टीप्लायर क्या होगा आपका, एक्स्ट्रा मल्टीप्लायर वो कब, if base is not equal to e. Extra multiplier बच्चों क्या होगा, log e होगा। आप log e से क्या कर देना, एक्स्ट्रा लास्ट में मल्टीप्लाई कर देना। फिर आप सोचोगे कि इसका बेस क्या, बेस जो क्वेश्चन में दे रखा था ना फाइव, वही बेस देखो फाइव मैंने यहाँ पे लिख दिया। मतलब कि कभी log का बेस e के अलावा आ जाए तो आपको सॉल्विंग करने की जरूरत नहीं है, आप जानते हो कि log x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स होता है, वो लिख दो। फिर एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई कर दो किससे, log e से, log e से। बेस क्या करोगे, बेस जो क्वेश्चन में पहले दे रखा है वही बेस कर दो। देखो यही आंसर आपका डायरेक्ट आ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज से आपको ये सीखना है। अब ये क्वेश्चन, इसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है limit x goes to zero, x goes to a मान लो कुछ भी हो, एक फंक्शन है बेस में और एक फंक्शन है इसकी पावर में, फंक्शन की पावर फंक्शन, अगर ये बनती है वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म, वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म, तो इसका आंसर क्या होता है, e raise to power limit x goes to a. ये जो पावर वाला फंक्शन होता है ना इसको तो ले आया करो नीचे, और ये जो बेस वाला फंक्शन होता है ना इसमें से क्या कर दो, एक माइनस कर दो, बस सीधा रूल ये होता है, ये सीखो आप। पावर वाला फंक्शन आके ले आओ और जो बेस वाला फंक्शन है उसमें से एक माइनस कर दो और लिमिट वही रहेगी, बस ये पूरा आंसर ई की पावर में चला जाएगा, ई की पावर में। तो यहाँ पे ए जो आपको दे रखा है ना, पहले हम ए को सिंप्लीफाई करते हैं। अब ध्यान से देखो, मैंने आपको कहा कि वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म बननी चाहिए तभी ये रूल लगेगा, लेकिन आपको ना वो डायरेक्ट ये सिर्फ वन नहीं देगा यहाँ पे कि आपको डायरेक्ट दिख जाए कि हाँ ये तो वन है, आप बनेगी लिमिट पुट करने के बाद वन। आप खुद सोचो, अगर आप x को इन्फिनिटी पुट करोगे बच्चों, two by infinity, two by infinity क्या होता है, जीरो। इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। भाई डिवाइड करने का क्या मतलब होता है, जैसे आप टू को टू से डिवाइड करो वन, टू को थ्री से डिवाइड करोगे मान लो ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन आ गया। टू को फोर से डिवाइड कर रहे हो आप ज़ीरो पॉइंट फाइव आ गया। टू को फाइव से डिवाइड करोगे ज़ीरो पॉइंट फोर आएगा। टू को सिक्स से डिवाइड करोगे ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री। मतलब कि डिनोमिनेटर जितना बड़ा करते जाओगे ना, आंसर उतना देखो छोटा होता जाएगा। टू को आप हंड्रेड से डिवाइड करोगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू आएगा। तो मैं कह रहा हूँ टू को जब आप इन्फिनिटी मतलब कि बहुत बड़े नंबर से डिवाइड करोगे ना, तो आंसर लगभग लगभग आपका क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। तो वही ये रूल है कि एक्स को जब आप इन्फिनिटी पुट करोगे ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो। ज़ीरो, ये वन तो वन ही रहेगा ना, तो वन प्लस ज़ीरो, और एक्स को इन्फिनिटी पुट करोगे इन्फिनिटी, तो देखो बच्चों आ गया ना वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म। तो ये क्या है आपकी वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है। मैं आपको बताता रहूँगा साथ साथ में कि कैसे हम एग्जाम में पता लगाएंगे कि ये वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म है बिना कुछ पुट किए। तो इसका आंसर क्या होगा, ई की power limit x goes to infinity, power वाला फंक्शन आगे ले आओ और बेस वाले फंक्शन में से एक कम कर दो। तो ये तो आपको दिखाई देगी अब कि ये वन से वन कट गया, एक्स से एक्स कट गया, क्या बच गया सिर्फ टू। टू तो कांस्टेंट फंक्शन है, कांस्टेंट फंक्शन के ऊपर एक्स कुछ काम ही नहीं करेगा, तो ई स्क्वायर आंसर आ गया। ये आ गया आपका ए का आंसर। अब निकालो ऐसे ही बी का आंसर। सेम देखो, एक्स को जीरो पुट करोगे साइन जीरो होता है जीरो, तो यानी कि अंदर बन गया वन प्लस जीरो। एक्स को जीरो पुट करोगे कोट जीरो। अब बात आती है कि कोट जीरो क्या होता है। कोट एक्स आप सभी जानते हो ये होता है कोस बाय साइन, और कोट जीरो की जो वैल्यू होती है ना cos zero by sine zero, cos zero होता है वन, ये होता है जीरो, तो आंसर क्या आ गया इन्फिनिटी। तो वही मैं आपको बता रहा हूँ कि वन की पावर ये इन्फिनिटी फॉर्म है। तो लिमिट क्या आएगा, ई की power x goes to zero, जो पावर वाला फंक्शन होता है टू कोट एक्स वो आगे आएगा, और बेस वाले फंक्शन में से एक कम करोगे तो देखो सीधा लिख देना ये साइन एक्स आ जाएगा, वन हट जाएगा। तो ई की power limit x goes to zero. अब आपको पता है कोट को आप क्या लिखोगे, cos by sine, cos by sine लिखोगे तो साइन से साइन कट जाएगा, सिर्फ क्या आ जाएगा आपका टू कोस एक्स आ जाएगा। और एक्स को जीरो पुट करोगे तो कोस जीरो तो क्या होता है वन, तो यानी कि बी भी अपना क्या आ गया बच्चों ई स्क्वायर आ गया। तो ए और बी आपस में क्या हो गए, इक्वल हो गए। अच्छा अगर कहीं मान लो ए और बी इक्वल नहीं आए, मान लेते हैं ये नए क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं कि यहाँ तो इक्वल आ गए, बट इस क्वेश्चन में देखो ये भी तो दे रखा है ना आपको, ये दोनों चीज़ें दे रखी है, तो हो सकता है एक नंबर ई स्क्वायर आ जाए और एक नंबर ई क्यूब आ जाए, तब आपको कैसे पता लगेगा कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। ठीक है, पेपर में हाँ ये ऑप्शन फिर नहीं आएगा ई स्क्वायर और ए स्क्वायर, क्योंकि फिर तो मिसमैच हो जाएगा ना, A equal to not B, ये वाला ऑप्शन भी ट्रू हो जाएगा, और मान लो ए बी से बड़ा है तो फिर ये वाला ऑप्शन भी सही हो जाएगा। तो ये तो मैंने वैसे दे दिया। अब मैं कह रहा हूँ अगर मान लो ए आता है ई स्क्वायर और बी आता है ई क्यूब, तो आप कैसे डिसाइड करोगे कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है। ई एक क्या होता है, फिक्स नंबर होता है, मैंने आपको बताया था 2.718, और एक नंबर अगर वन से बड़ा है तो उसकी पावर अगर टू है और एक उसकी पावर थ्री है, तो आपको पता है वन से नंबर बड़ा होता है उसकी पावर जितनी बढ़ाते जाओगे ना नंबर की वैल्यू बढ़ती जाएगी, और वन से अगर छोटा होता नंबर तो उसकी वैल्यू अगर आप बढ़ाओगे तो वैल्यू उसकी कम होती जाएगी। जैसे वन बाय टू का स्क्वायर करोगे तो वन बाय फोर, एक बार और पावर करोगे वन बाय एट, छोटा हो गया ना, पहले से छोटा हो गया, एक पावर और करोगे और छोटा हो जाएगा। तो मुझे पता है कि ई वन से बड़ा नंबर होता है तो ए यहाँ पे छोटा है और बी यहाँ पे क्या है, बड़ा है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए।
अब ये क्वेश्चन है, ये फॉर्म वही है, देखो x को इन्फिनिटी पुट करोगे पावर तो आपको सीधा दिख गया इन्फिनिटी बन रही है, लेकिन अभी तक ये नहीं पता लगा कि बेस कैसे वन बन गया। यहाँ पे इनफाइनाइट लिमिट वाला क्वेश्चन आपने इतने सारे किए होंगे कि जब limit x goes to infinity होती है और यहाँ पे एक पॉलिनोमियल होता है पी एक्स और नीचे होता है एक पॉलिनोमियल क्यू एक्स, और पी एक्स और क्यू एक्स की डिग्री क्या होती है बच्चों, same degree of P x अगर मान लो इक्वल होती है डिग्री ऑफ क्यू एक्स के, तो अपना जो आंसर आता है ना वो क्या आता है, पी एक्स के अंदर डिनोमिनेटर में जो हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म होती है ना, जैसे यहाँ से बताता हूँ मैं, हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म है एक्स स्क्वायर, इसका कोफिशिएंट कितना वन, नीचे हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म कितने हैं वन, तो इन दोनों के कोफिशिएंट को बस आपस में क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, बाकी सब टर्म को हटा दो, तो बस वन बाय वन कितना आ गया वन, तो ये बेस आ गया वन और पावर आ गई इन्फिनिटी, तो ये कौन सी फॉर्म है, वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म। यानी मैं ये कह रहा हूँ अगर आपको आंसर निकालना होता ना सिर्फ इसका, x square plus four x plus में three upon x square plus two x minus five, तो दोनों की डिग्री सेम है ऊपर नीचे, तो बस आप हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म को आपस में डिवाइड कर दो, आंसर आता है इसका वन। ये है, तो वन की पावर इन्फिनिटी है तो मैं क्या करूँगा फिर इसमें ई की पावर कर दूंगा, limit x goes to infinity, और ये पावर आगे आ जाएगी और बेस में से क्या कर दो, वन घटा दो। और ये बिल्कुल मत सोचना कि ये क्वेश्चन लेंथी होएगा, जैसे ही बस आप एलसीएम लोगे ना क्वेश्चन आपका सोल्व भी हो जाएगा। इसको सोल्व करेंगे एलसीएम लेके, और एलसीएम भी क्या लेना, सीधा ही घटा देते हैं क्योंकि ये पूरी ये माइनस फाइव है, ये यूं की यूं पूरी चीज़ इसमें से घटेगी, तो एक्स स्क्वायर कट जाएगा, फोर एक्स में से टू एक्स माइनस होएगा तो क्या बचेगा टू एक्स, थ्री माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फाइव, तो यानी कि क्या होगा एट, और नीचे कितना है बच्चों x square plus two x minus five. बस limit x goes to infinity है ही, limit x goes to infinity, और ऊपर एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया two x square plus eight x, और नीचे कितना है x square plus two x minus five. अब आप देख लो वही इन्फिनिटी वाला रूल, ऊपर नीचे दोनों की डिग्री क्या है सेम है, तो ई की पावर क्या आ गई टू बाई वन यानी कि ई स्क्वायर, तो ए इसका एक ही क्वेश्चन था तो आंसर आ गया ई स्क्वायर। तो ये इनफाइनाइट लिमिट वाला कॉन्सेप्ट है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये तो क्या था, अगर डिग्री सेम हो तब, अगर डिग्री मान लो सेम ना हो, यानी कि पी एक्स की डिग्री मान लो क्यू एक्स की डिग्री से क्या हो बड़ी हो, मतलब आप ये मान लो कि ऊपर एक एक्स बच जाएगा, जैसे मान लो ऊपर एक्स क्यूब है नीचे एक्स है या एक्स स्क्वायर है, तो एक्स ऊपर बच गया, ऊपर बच गया और एक्स को आप इन्फिनिटी पुट करोगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा अपना इन्फिनिटी आ जाएगा। और अगर डिनोमिनेटर की डिग्री बड़ी है तो नीचे एक्स बचेगा और नीचे वाले एक्स को जिस दिन आप इन्फिनिटी पुट करोगे तो वो क्या हो जाएगा जीरो। यानी कि अगर पी एक्स की डिग्री बच्चों छोटी हुई क्यू एक्स से तो आपका जो आंसर क्या है वो जीरो आएगा। लेकिन ये क्वेश्चन एग्जामिनर नहीं पूछता क्योंकि इसका तो पता है बच्चे को रटा हुआ है ये चीज़, इसलिए वो ये पूछेगा आपसे कि डिग्री जब क्या हो दोनों की इक्वल हो, ताकि वो कोफिशिएंट को इक्वेट करवा सके।
उसके बाद ये क्वेश्चन देखो, one minus cos two x और एक्स स्क्वायर। अब इसमें आप क्या करोगे, एक्स को जीरो रखोगे तो एल हॉस्पिटल लगा दो डायरेक्ट। मैंने आपको यही बताया था कि जब भी आपको सिंगल पावर दिखे ना, पहली बात जो आपकी स्ट्राइक करेगी माइंड में वो ये है कि एल हॉस्पिटल लगाएंगे बिना कुछ और सोचे। वन का जीरो माइनस कोस का होता है माइनस साइन, तो साइन टू एक्स और टू एक्स का क्या होगा बच्चों टू, और ये कितना आ गया आपका एक्स का वन। अच्छा जीरो पुट करना है, ये ध्यान रखना, एक्स को जीरो पुट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा जीरो। देख लो कोई मिस्टेक तो नहीं है, कोस आ गया साइन टू एक्स और टू एक्स का टू और नीचे क्या आ गया वन, ठीक है जीरो आंसर आ गया क्योंकि साइन टू एक्स है और एक्स को जीरो पुट करेंगे। ऐसे आप बी का आंसर निकाल लो, बस बी का जो भी आंसर होगा वही अपना आंसर होगा। अब मैं आपको यही क्वेश्चन में बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे देखो one minus cos two x वाली फॉर्म आ गई, तो मैंने आपको ये बात बताई थी कि ये जो एंगल है ना इसका, इसका इसका स्क्वायर चाहिए है ना, इसका स्क्वायर होता है फोर एक्स स्क्वायर, तो फोर से आप मल्टीप्लाई करो और फोर से आप ऊपर मल्टीप्लाई कर दो। अब ये पूरी चीज़ मिलके तो क्या बन गई, वन बाय टू बन गई। देखो बाहर है फोर, ये है वन बाय टू, और इसको आपको पता है सिंप्लीफाई करने की जरूरत नहीं होती, बस ऊपर एक्स का जो कोफिशिएंट है नीचे एक्स का जो कोफिशिएंट है वो आपस में डिवाइड हो जाएंगे। तो आंसर अपना कितना आ गया, ये टू पे कट गया, टेन, टेन बाई थ्री, इस क्वेश्चन का आंसर है टेन बाई थ्री। तो बस इतने बड़े क्वेश्चन को हम छोटा सा बना देंगे। अगर हमें ये पता है कि one minus cos two x upon four x square क्यों चाहिए है ना, लेकिन आपको अगर प्रॉपर्टी सिर्फ यही पता होगी इतनी सी कि one minus cos x upon x square का आंसर वन बाय टू होता है, तो आप इस क्वेश्चन में फंस जाओगे। आपको हमेशा ये सीखना है कि प्रॉपर्टी की एक्सटेंशन क्या होती है, उसको यूज कैसे करते हैं। इसका मतलब सिर्फ ये होता है कि अगर मैं कभी कहूँ कि one minus cos seven x है और नीचे मैं लिख दूँ फोर्टी एक्स स्क्वायर, तो आप बताओ इसको कैसे एडजस्ट करोगे। नीचे लिख दें फोर्टी एक्स स्क्वायर, अपने को फोर्टी नहीं चाहिए, जो चीज़ नहीं चाहिए उसको तो बाहर कर दो, कॉन्स्टेंट को तो बाहर कर ही सकते हैं। मुझे चाहिए इस सेवन एक्स का होल स्क्वायर यानी कि फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर, तो फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई कर दो, ये लो फोर्टी नाइन से बाहर मल्टीप्लाई कर दो, बात तो एक ही है। अब फोर्टी नाइन बाई फोर्टी और इसका आंसर हो गया वन बाई टू। तो आपको ऐसे सीखना है यानी कि कुछ भी हो जाए हमारे को इसका स्क्वायर क्रिएट करना है, वो होगा ही होगा पक्का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बार इसका यूज होगा। Limit x goes to two mod of x minus two upon x minus two, यानी कि एक बार मोड लगा होगा एक बार नहीं लगा होगा। इसका आंसर आज के बाद तो आप डायरेक्ट क्या टिक कर देना, डज not exist. वो होता क्यों है मैं ये बताता हूँ। देखो जब भी मोड का क्वेश्चन आ जाए, मोड लगा जाए या ग्रेटेस्ट इंटीजर लगा जाए, इसको बोलते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, तो आप हमेशा ही दो तरह की लिमिट आपको पता है, एक लेफ्ट हैंड लिमिट होती है, एक राइट हैंड लिमिट, उसका कॉन्सेप्ट आप यूज करोगे। Left hand limit, left hand limit का मतलब होता है जो ये एक्स गोज टू टू है ना, इसके ऊपर छोटा सा माइनस का साइन लगा दिया करो। इसका मीनिंग होता है कि जो x की वैल्यू हम अज्यूम करके चलेंगे वो टू से जरा सी छोटी, मतलब कि जैसे one point nine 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 होती है, लगभग टू ही है, बट लेफ्ट हैंड का मतलब है कि लेफ्ट साइड से हम टू की तरफ बढ़ेंगे। जैसे मान लो ये टू होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब होता है लेफ्ट साइड से आते आते हम टू के पास आएंगे, और राइट हैंड का मतलब होता है राइट साइड से आते आते हम टू के पास आएंगे ना। लिमिट का एक बहुत वाइड कॉन्सेप्ट होता है, बट आपको उतना सीखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लेफ्ट हैंड का मतलब आपको समझना है टू से छोटी सी वैल्यू और राइट हैंड का मतलब क्या होता है, टू से जरा बड़ी वैल्यू। अब इसमें क्या हुआ, मैं इसको ये लिखना चाहता हूँ, देखो ऐसे। अब अपने को पता है जब तक क्वेश्चन से मोड खत्म नहीं करोगे ना इसका सॉल्यूशन नहीं आएगा। और मोड खत्म करने का मतलब जब तक आपको यकीन ना हो कि अंदर लिखी हुई वैल्यू पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, आप मोड ऐसे खत्म नहीं कर सकते। अगर आपको पता लग जाए कि अंदर लिखी हुई वैल्यू पॉजिटिव है तो मोड सीधा ही हटा दो। अगर आपको पता लगे अंदर लिखी हुई वैल्यू नेगेटिव है तो आप मोड तो हटा दो, लेकिन माइनस का साइन अपनी तरफ से लगा दो। जैसे मान लो मैं ये कहता हूँ आपको इसका आंसर निकालो, आप श्योर हो कि ये वैल्यू नेगेटिव है तो आप नेगेटिव वैल्यू लिख के और एक साइन अपनी तरफ से माइनस का लगा दो ताकि वो पॉजिटिव बन जाए। अब x की वैल्यू मैंने क्या बताया आपको, टू माइनस का मतलब होता है टू से जरा सी छोटी। आप x को टू से छोटी वैल्यू पुट करोगे और उसमें से फिर टू माइनस करोगे तो बताओ ये नेगेटिव होगी ना। मैंने अभी यही बताया था आपको कि अगर आपको यकीन हो जाए कि ये वैल्यू नेगेटिव है तो एक माइनस का साइन अपनी तरफ से लगाओगे आप, और ये देखो कट गया, तो limit x goes to two minus और माइनस वन, तो आंसर क्या आ गया, माइनस वन। अब ऐसे ही आप राइट हैंड लिमिट निकालना, राइट हैंड लिमिट वो होती है limit x goes to two plus और mod of x minus two upon x minus two. Two plus का मतलब क्या होता है, टू से जरा सी बड़ी value, two point zero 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 one ऐसे, उसमें से टू माइनस करोगे पॉजिटिव होएगी ना, और पॉजिटिव होगी तो आपको पता है डायरेक्ट मोड हट जाएगा और ये x minus two से x minus two cut गया, आंसर कितना आ गया वन। तो देखो एक आंसर माइनस वन, एक आंसर वन, तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल नहीं है, इसका मतलब हम कहते हैं लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं करती, this function जो भी होगा डज नॉट एग्जिस्ट। तो हमेशा ध्यान रखना इसका आंसर ये। अच्छा, और कैसे कैसे क्वेश्चन इसके ऊपर आ सकते हैं, मेन बात तो ये है ना, जैसे मान लो हम ये कहें limit x goes to a, मैं जनरली बता देता हूँ आपको, sine mod of x minus a upon x minus a, इसका आंसर हमेशा क्या लिखोगे आप, डज नॉट एग्जिस्ट। और कहाँ कहाँ इसका यूज होगा, एक तो ये डायरेक्ट ही आएगा, दूसरा अगर मान लो ऐसा आ जाए एक्स गोज टू जीरो, देखो आपको दिख गया क्या ये भी कि ये भी तो वही चीज़ है, यहाँ पे मैंने x को a को पर्टिकुलरली क्या ले लिया, जीरो ले लिया, तो x माइनस जीरो अपॉन ये, ये भी क्या आ गया आपकी डज नॉट एग्जिस्ट। लेकिन इसका एग्जामिनर यूज कर सकता है ऐसे, limit x goes to a और sine of mod x minus a और divide by x minus a, तो इसका आंसर भी आप क्या लिख देना, डज नॉट एग्जिस्ट। मतलब शक्ल याद कर लो, कैसी कैसी शक्ल आपको दिखाई दे कि आप डायरेक्ट लिख देना डज नॉट एग्जिस्ट। एक तो ये वाली प्रॉपर्टी, एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, most important property greatest integer function की, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की ये क्या होती है, देखो limit x goes to a और अंदर है ग्रेटेस्ट इंटीजर x, अगर आपको ये निकालना पड़ जाए तो इसका आंसर आएगा डज नॉट एग्जिस्ट, कब, when a is an integer, यानी कि इंटीग्रल वैल्यू के ऊपर ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। जैसे मान लो आपका क्वेश्चन ये आ जाए Limit x goes to three और ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स, तो आप सीधा लिख देना does not exist. Greatest integer लिखा गया और एक्स किसको अप्रोच कर रहा है, एक इंटीजर को। ये वही बात होगी, देखो एक बार आप थ्री से छोटी वैल्यू पुट करोगे, थ्री से छोटी वैल्यू मान लो कितनी है, टू पॉइंट नाइन नाइन है, और आप इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालोगे बच्चों कितने आएगा, टू आएगा, और थ्री से बड़ी वैल्यू पुट करोगे ऐसे तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर थ्री आ जाएगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी टू आएगी, राइट हैंड लिमिट थ्री आएगी, इसलिए ये लिमिट एग्जिस्ट करती नहीं है, कभी भी नहीं करेगी, ठीक है, सिर्फ इंटीग्रल वैल्यू पे। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि अगर इंटीग्रल वैल्यू ना हो तो क्या होगा। मान लो मैं कहूँ एक्स थ्री पॉइंट टू को अप्रोच करता है और इसका आंसर निकालो। अब आप बताओ 3.2 डायरेक्ट ही पुट कर दो ना, इसमें कुछ जीरो बाई जीरो फॉर्म का तो मतलब है ही नहीं। आप x को डायरेक्ट 3.2 पुट करोगे बच्चों तो कितना आंसर आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा। यानी कि इंटीग्रल वैल्यू पे तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती जीआईएफ की, और नॉन इंटीग्रल वैल्यू पे हमेशा एग्जिस्ट करेगी। आपको दोनों बातें एक साथ पता होना जरूरी है। इंटीजर वैल्यू पे एग्जिस्ट नहीं करेगी, नॉन इंटीग्रल वैल्यू का क्या भाई, हमें ये सोचे कि उस पर भी ऐसा होता है कि नहीं करती या हमेशा करती है, वो हमेशा करती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये दोनों प्रॉपर्टी है ना, लिमिट में कंटिन्यूटी में आपके काम आएगी। अब ये क्वेश्चन है, y आपको दे रखा है dy by D x निकालना है, x equal to pi by four. देखो आपको ये पता है ना, किसी पर्टिकुलर वैल्यू पे अगर डेरिवेटिव निकालना हो ना, तो क्वेश्चन अपना आसान हो जाता है। आसान होने का उसका कारण ये होता है कि एक तो ऑप्शन मैच करने बिल्कुल आसान हो जाते हैं। अगर हम बिना अगर ये पाई बाय फोर का यूज करें इसका डेरिवेटिव निकाले थोड़ा लेंथी होएगा क्योंकि ऑप्शन से मैच करवाना पड़ेगा। बट एक्स को जब हम पाई बाय फोर पुट कर देते हैं तो वैल्यू आ जाती है कॉन्स्टेंट, और कॉन्स्टेंट वैल्यू में आंसर देना आसान होता है। लेकिन फिर भी एक बच्चा तो इसमें लगाएगा you by we rule कि साइन एक्स का स्क्वायर करेगा, लेकिन दूसरा बच्चा ये भी तो दिमाग लगा सकता है ना, इसको सेपरेट डिवाइड कर दो, two by sine x minus three cos by sine होता है कोट एक्स। तो देखो अब आसान बन जाएगा, टू कोसिकेंट एक्स और माइनस थ्री कोट एक्स, इतना सा क्वेश्चन बन गया। अब आप d y by d x निकाल दो, टू कोसिकेंट का होता है minus cosecant x into cot x और माइनस थ्री कोट का क्या होता है माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, यानी कि ये हो जाएगा आपका कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, और एक्स को बस क्या पुट कर दो आप पाई बाय फोर, एक्स को पाई बाय फोर पुट करोगे, कोसिकेंट फोर्टी फाइव कितना होता है रूट टू और कोट फोर्टी फाइव होता है वन थ्री, ये होता है रूट टू का स्क्वायर। तो ये हो गया माइनस टू रूट टू और प्लस में two two into three six, यानी कि six minus two root two, इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो मैं आपको सिर्फ इसमें यही बताना चाहता था कि you by we rule लगाने के बजाय आप देखो पहले कि क्या सेपरेट डिवाइड करने से आसान बन सकता है क्या क्वेश्चन, तो आसान हो जाएगा, क्योंकि आप अगर you by we rule लगाओगे फिर एक्स को पाई बाय फोर पुट करोगे तो आपकी कैलकुलेशन लेंथी हो जाएगी ना। ये क्वेश्चन देखो पेपर के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसमें आपको ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन दे रखा है, एफ डैश वन निकालना है, मतलब कि पहले एफ डैश एक्स निकालो और फिर लास्ट में एक्स को वन पुट कर दो। तो एफ एक्स है तो एफ डैश एक्स तो आपको निकालना आता ही है। हंड्रेड इंटू एक्स की पावर कितनी आएगी नाइन्टी नाइन, फिर 99 नाइन इंटू एक्स की पावर आएगी 98, फिर आगे एक्स की पावर 98 भी आया होगा कहीं, तो 98 इंटू एक्स की पावर 97, और लास्ट में देखो यहाँ पे इस एक्स का डेरिवेटिव मैं लिख रहा हूँ वन प्लस इस वन का डेरिवेटिव मैं लिख रहा हूँ जीरो। अब अब आप एफ डैश वन निकालोगे तो क्या आएगा, हंड्रेड प्लस नाइन्टी नाइन और प्लस में नाइन्टी एट और अप टू क्या है, वन तक है। अब आप खुद देख लो, वन से लेके सौ तक काउंटिंग है और उनका सम निकालना है, one two three four up to hundred. और मैंने आपको फॉर्मूला बताया हुआ है sigma n, n into n plus one by कितना होता है अपना टू। सिग्मा एन का मतलब क्या होता है, पहले एन नेचुरल नंबर का सम को ही सिग्मा एन से डिनोट करते हैं। तो ये फॉर्मूला होता है ना, n into n plus one by two, और एन की जगह क्या रख दो, hundred, fifty into one hundred one. तो वन हंड्रेड वन को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे फाइव हंड्रेड फाइव और एक जीरो लगा दो लास्ट में, है ना, ये होता है। और ये तो छोटी क्लासों में आपको सिखा दिया जाता है ये रूल तो, कि अगर आपको निकालना हो वन से लेके टेन तक का सम, वन से लेके टेन तक का सम, फिर आपको निकालना हो वन से हंड्रेड तक का सम, कुछ बातें होती है जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आती है। फिर आपको निकालना हो वन से लेके थाउजेंड तक का सम, तो इनको बहुत आसान तरीका होता है। देखो एक फाइव लिख दो, एक फाइव लिख दो, फिर यहाँ पे लास्ट में देखो कितनी जीरो है, एक, जितनी जीरो है ना उससे एक कम जीरो इन दोनों फाइव के बीच में लिख दो। अब आप कहोगे इसमें तो जीरो ही एक है, तो एक से कम क्या होता है, जीरो, मतलब कि कुछ भी नहीं लिखना आपको। फिर यहाँ पे फाइव लिखो और क्या लिखो आप, फाइव लिखो। अब आप देख लो यहाँ पे कितनी जीरो है, दो जीरो है, तो आप इससे एक कम यानी कि एक जीरो यहाँ लिख लो, एक जीरो यहाँ लिख लो, फिर वही फाइव लिखो, फाइव लिखो। ये कितनी जीरो है बच्चों, तीन जीरो है, यहाँ पे तीन जीरो है, तो तीन से एक कम यानी कि दो, दो जीरो यहाँ लिखो, दो जीरो यहाँ लिखो, है ना। तो इस तरीके से आप सभी के आंसर ऐसे दे सकते हो, बट याद रहती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो छोड़ दो इसको। एक चीज़ ये जरूर याद रख लेना कि one plus three plus five plus seven plus nine up to, up to मान लो मैं कहता हूँ वन नाइन्टी नाइन, इनका सम अगर पेपर में आ गया, कहीं यूज हो गया, तो आपको अगर एपी के फॉर्मूले से निकालोगे निकल जाएगा, नो डाउट। बट आप ये देखो कि sum of first n odd natural numbers कितना होता है, first n odd natural numbers वो होता है एन स्क्वायर, यानी कि जैसे वन प्लस थ्री, पहले फर्स्ट, फर्स्ट का मतलब पहले ओड नंबर से स्टार्ट होना चाहिए वन से, वन प्लस थ्री होता है फोर, फोर को मैं लिखूंगा टू का स्क्वायर, फिर one plus three plus five ये होता है नाइन, नाइन को आप लिखो थ्री का स्क्वायर, फिर one plus three plus five plus seven होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन को आप अपने दिमाग में सोचो फोर का स्क्वायर। यानी कि अब आपने ये चीज़ ऑब्जर्व की कि अगर पहले दो ओड नंबर को ऐड करते हैं तो आंसर आता है टू का स्क्वायर, पहले तीन ओड नंबर को ऐड करते हैं तो तीन का स्क्वायर, पहले चार ओड नंबर को ऐड करते हैं तो फोर का स्क्वायर। तो पहले एन ओड नंबर्स को ऐड करेंगे, यानी कि लास्ट में क्या आएगा, एन टर्म्स तक, तो बच्चों आएगा एन का स्क्वायर। तो बस अब आपको ना ये पता होना चाहिए कि कितनी टर्म है, how many terms are there. अब आप ये सोचो 191 में अगर आप एक 200 भी अगर लिख दोगे, आप ये मान लो ना ये 200 तक लिखा हुआ है, क्योंकि 200 ओड नंबर नहीं होता, तो एक से लेके 200 तक के नंबर में आपको पता है 100 नंबर ओड होते हैं और 100 नंबर इवन होते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि ये 100 टर्म्स है टोटल, है ना, और 100 पहले 100 ओड नेचुरल नंबर के का सम कितना होता है, 100 का स्क्वायर, तो ये आंसर आ जाएगा आपका, है ना। और इवन नंबर का अगर निकालना हो आपको, ओड का सीख लिया तो आप इवन का भी सीख लो। जैसे ना आप खुद ही ऑब्जर्व कर लो, पहले दो इवन नंबर को आप जोड़ रहे हो कितना रहा है सिक्स, पहले तीन इवन नंबर को आप जोड़ रहे हो, जितनी बार आप लिख के देखोगे ना चीज़ों को आपको क्लैरिटी हो जाएगी। पहले चार को जोड़ लो तो ये आएगा ट्वेंटी, एक और जोड़ लो बस पहले पाँच को, ये आ जाएगा आपका थर्टी। अब ये जो आंसर आया है ना इसको अलग तरीके से सोचो। सिक्स को मैं सोचता हूँ टू इंटू थ्री, ट्वेल्व को मैं सोच रहा हूँ थ्री इंटू फोर, इसको मैं सोच रहा हूँ फोर इंटू फाइव, इसको मैं सोच रहा हूँ फाइव इंटू सिक्स। यानी कि देखो कैसे सोचना है आपको, जितने ये नंबर है दो, पहले वो टू लिख दो और उससे एक बढ़ा के लिख दो, तीन नंबर है तीन लिख दो उससे एक बढ़ा के लिख दो, चार है चार लिख के एक बढ़ा के लिख दो, पाँच है पाँच लिख दो उससे एक बढ़ा के लिख दो। अब मैं आपको कहूँ कि two plus four plus six plus eight और अप टू एन टर्म्स, अगर इनको ऐड करना है तो आपने क्या कहा कि एन टर्म है तो एन लिख के और उससे एक बढ़ा के लिख दो एन प्लस वन, आपका सीधा आंसर आ जाएगा। दूसरा बच्चा अगर एपी का यूज करेगा तो आंसर तो निकल आएगा, बट ये छोटी छोटी बातें ही जो है ना पेपर में मैटर करती है। एक बच्चे के दस पंद्रह सेकंड वेस्ट हो जाएंगे, एक बच्चा यहाँ पे टाइम बचा जाएगा, तो आपको ये ध्यान रखनी है हमेशा। अब ये क्वेश्चन डायरेक्ट मैंने आपको आंसर बताया था, x की पावर x का डेरिवेटिव अगर आप करना चाहते हो तो इसको x की पावर x को y मानो, दोनों तरफ क्या ले लो बच्चों, log ले लो, ये पावर आगे आ जाएगी और दोनों तरफ डेरिवेटिव करोगे, log y का वन बाई वाई, y का dy by d x, first function same, second का डेरिवेटिव सेकंड सेम, फर्स्ट का डेरिवेटिव वन, तो ये आ गया वन प्लस में log x, और y को इधर लेके आओगे तो y multiply हो जाएगा, y into ये, और y क्या था आपका x की पावर x, लेकिन आपको हमेशा याद रखना है x की पावर x का डेरिवेटिव ये होता है। और एक मैंने आपको बताया था ना अभी कि इसको क्या लिख, लिखा जा सकता है, log ई एक्स भी लिखा जा सकता है विद बेस ई, ये भी ध्यान रखना विद बेस ई। एक बार log का बेस आपको ई दे देगा, एक बार ऑप्शन के अंदर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज कर देगा, ऐसे ऑप्शन दे देगा log यहाँ पे लिख देगा ई एक्स और इसका बेस लिख देगा एक्स। तो अब अपने को अभी से ये चीज़ नहीं पढ़ेंगे ना अच्छे से फोकस करके कि यहाँ पे बेस ई होगा, तो एग्जाम में फिर जो है ना सोचने में टाइम खराब हो जाएगा। अपने को सोचना है कि इसको log ई को अगर हमने वन लिखा है तो बेस ई रहा होगा तभी वन लिख सकते हैं हम इसको। अब ये क्वेश्चन देखो, d y by d x निकालना है आपको x इक्वल टू जीरो। बात तो है आसान क्योंकि x की वैल्यू जीरो पुट करनी है लास्ट में, बट एक बच्चा तो वही बात है कि इसमें एल हॉस्पिटल रूल लगाएगा, L hospital sorry U by V rule लगाएगा। एक बच्चा फॉर्मूला जानता है वन प्लस टेन एक्स का upon one minus tan x. आपको सबको पता है tan forty five minus x या tan forty five plus x क्या होता है, one plus tan x upon one minus tan x.
तो इसको पहले क्यों ना हम ये लिख देना tangent pi by four plus x, ऊपर प्लस है तो प्लस। अब तो देखो एक ही लाइन का क्वेश्चन हो गया, डेरिवेटिव निकाल दो बस। टेन का होता है सीकेंट स्क्वायर, एंगल सेम, और एंगल का डेरिवेटिव आप करना चाहो तो वो वन ही होता है। अब आप निकालो x इक्वल टू ज़ीरो पे, x इक्वल टू ज़ीरो पे तो सीकेंट पाई बाय फोर बनेगा, है ना, forty five, secant forty five होता है रूट टू, और रूट टू का स्क्वायर होता है टू, ये आंसर आ गया। तो बस छोटी छोटी बातें आपको यही सीखनी है कि डायरेक्ट इसका डेरिवेटिव करे बिना पहले फंक्शन को थोड़ा सा ना सिंप्लीफाई कर, करना सीखो। अब एक फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, अगर ये पेपर में आ गया तो इसका आंसर डायरेक्ट निकालोगे तो नहीं निकलेगा। Y equal to x की power four plus x square plus one, और मान लो मैं कह दूँ कि नीचे है x square plus x plus one, कि इसका आप डेरिवेटिव निकालो और डेरिवेटिव निकाल के और आंसर मैच करो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। You by we rule लगाओगे तो और आपको लग भी नहीं रहा कि ऊपर कोई फैक्टर बन रहे हैं। तो इसकी फैक्टराइजेशन सीख लो, x की power four plus x square plus one, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ये वाली एक्सप्रेशन। इसको आप है ना परफेक्ट स्क्वायर बनाओ। हाँ बताओ बताओ। हाँ ये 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 वाला कह रहे हो क्या, ये वाला? अच्छा ये ये कह रहे हो ये चीज, अच्छा हाँ इसमें ना ये फॉर्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री में। देखो ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला है ये टेंजेंट 45 प्लस एक्स, और ये आया कहाँ से? टेंजेंट ए प्लस बी से ही आया है। टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है? Tan A plus tan B होता है और upon one minus tan A into tan B. और ए को आप पर्टिकुलरली 45 पुट कर दोगे तो ये वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, तो one plus tan B upon one minus tan B बन जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला मैंने लिख दिया कि इसको मैं डायरेक्ट क्या लिखूंगा, टेंजेंट 45 प्लस ये वाला एक्स, ये जो एक्स है ये वाला एक्स, बस उसके बाद डेरिवेटिव कर दो, आसान हो जाएगा। नहीं भी करोगे आप तब भी क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, बस उसमें एक मिनट लग जाएगा। ये एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी फैक्टराइजेशन याद नहीं रखनी, याद करोगे तो देखना आपको मैं बताऊंगा कहाँ पे मिस्टेक करोगे आप, है ना। पेपर में कभी क्वेश्चन आएगा, मुश्किल है वैसे चांस, लेकिन आएगा तो ऐसे करना है, एक्स की पावर फोर प्लस, आप इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना चाहते हो तो देखना ये क्या है, एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर है और ये वन का स्क्वायर है, तो A square plus B square plus two A B, मतलब अपने को प्लस में टू एक्स स्क्वायर चाहिए, लेकिन मेरे पास है सिर्फ एक्स स्क्वायर, तो मैं एक एक्स स्क्वायर ऐड कर लेता हूँ, एक एक्स स्क्वायर माइनस कर लेता हूँ। अब आप खुद ही देख लो, ये जो है ना ये क्या बन गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर है, खोल के देख लो, और माइनस में एक्स का होल स्क्वायर। अब लगाओ A square minus B square, तो यानी कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो इसकी फैक्टराइजेशन आप हमेशा जो है ना ध्यान रखोगे, ये फैक्टराइजेशन होती है बच्चों इसकी। अब आपको अगर मान लो इसका डेरिवेटिव निकालना पड़ गया, इसका डेरिवेटिव फिर आप बहुत आसानी से निकाल दोगे। पहले फंक्शन को सिंप्लीफाई करो, मैं डिनोमिन न्यूमरेटर को क्या लिखूंगा, x square plus one plus x और x square plus one minus x, और नीचे क्या है देखो x square plus x plus one, मेरे को पता है ये कट जाएगा, तो मेरा फंक्शन सिर्फ इतना सा आ गया ये, तो d y by d x अब एक लाइन का काम हो गया, टू एक्स माइनस वन। और एनडीए में क्वेश्चन पूछा गया है ये कि उसने कहा कि ये वाई है, if D y by d x equal to two a x plus में बी है, तो बताओ ए ए और बी की वैल्यू क्या होगी? तो अगर आप डायरेक्ट करोगे तो क्वेश्चन का आंसर निकलेगा ही नहीं, बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो अब ये देख लो two a x plus b, x का कोफिशिएंट यहाँ पे टू ए है और यहाँ पे कितना टू, तो ए कितना आ गया वन और बी कितना आ गया बच्चों माइनस वन। तो बस आपको ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है, इसकी फैक्टराइजेशन कैसे करनी है मैंने आपको तरीका बता दिया। अब ऐसे ही मान लो क्वेश्चन में ये आ जाता एक्स की पावर एट प्लस एक्स की पावर फोर प्लस वन आता, मतलब आपको रटना नहीं है कि वो सिर्फ एक ही एक्सप्रेशन ऐसी होती है, मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि ये एक्सप्रेशन कैसे सोल्व करते हैं। वही बात, ये एक्स की पावर फोर का होल स्क्वायर है तो अपने को यहाँ पे ना टू एक्स की पावर फोर चाहिए और मैं एक एक्स की पावर फोर माइनस कर देता हूँ, तो ये हो गया एक्स की पावर फोर प्लस वन का होल स्क्वायर और ये है एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो अब आप a square plus b square ये कर दो ए प्लस बी और एक्स की power four plus one minus x square. तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन, क्या कह रहे हो, बस बस करें, मैं तो और पढ़ाना चाहता हूँ, बताओ कितने बच्चे, आप मेरे को मैसेज करके बता दो कि और नहीं पढ़ना चाहते। मैं चैट बॉक्स ओपन करता हूँ, आप मेरे को ये बताओ कौन बच्चा कितनी देर तक और पढ़ना चाहता है, मिनट मिनट में लिख दो, फिर उसके हिसाब से डिसाइड करते हैं। अगर ज़्यादा बच्चे हुए तो मैं पढ़ाता रहूँगा और ये क्लास आपको रिकॉर्डेड मिल जाए मिल जाएगी, ठीक है। और अगर हो पाँच सात बच्चे हुए तो फिर क्लास को ख़त्म कर देंगे, आपके ऊपर बात है। आज ये तो पता लगेगा पढ़ने वाले बच्चे कितने हैं। पढ़ लो बच्चों, मैं तो ये कहता हूँ पढ़ लो। देखो आप जब पढ़ रहे हो ना, जैसे आप मान लो अपने रूम में बैठ के, अपने घर पे बैठ के, जहाँ पे भी बैठ के आप पढ़ रहे हो, अगर हम दो घंटे लगातार पढ़ लेते हैं ना, तो आपको हमेशा ये लगता है कि हम ना इतने पढ़ दिए। लेकिन जब आप पढ़ने वाले बच्चे को देखते हो ना, जो रियल में पढ़ता है, एग्री वाले बच्चों की चलो हम बात ही नहीं करते, वो तो कम भी पढ़ लेते तो काम चल जाता है। मान लो जेई मेंस वाले बच्चे तैयारी करते हैं, यहाँ पे बच्चे तीन घंटे बैठ के पढ़ लेते हैं ना, तो वो ये समझ लेते हैं कि हम सारा दिन पढ़ लिए। लेकिन जो बच्चे सोलह सोलह घंटे और अपने घर से जाके स्पेशल लाइब्रेरी आठ घंटे रात को पढ़ के आते हैं, सुबह चार बजे घर पे वापस आते हैं, उन बच्चों को देखते हो ना जब आप, तब आपको यूँ लगेगा कि हम तो कुछ भी नहीं है, पढ़ ही नहीं रहे। अब जैसे आपको तीन, साढ़े तीन घंटे हो गए मान लो लगातार बैठे हो, आपको यूँ लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पढ़ लिए, बट है ना ज़्यादा है नहीं ये। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कुछ भी इनफ नहीं है। आप ये कहो ना कितनी देर पढ़ना चाहिए पास होने के लिए या रैंक लाने के लिए, कुछ भी इनफ नहीं है। आप बस उस बच्चे को देखो जिसकी first rank, second rank, fifth rank आ रही है और वो कितने घंटे पढ़ता है, तो आपको तो उससे जो है ना मुकाबला करना है, क्योंकि सीटें इतनी कम है और आपसे मान लो ऑलरेडी वो बच्चे होशियार है तो वो तो होशियार रहे रहेंगे, वो तो नालायक हो नहीं सकते आपसे, और आपको उनसे सिर्फ कम्पीट ही नहीं करना बल्कि उनसे आगे निकलना है। इसका मतलब आपको उनसे डबल ट्रिपल मेहनत करनी पड़ेगी ना। बाकी मैं आपको इस चीज़ के लिए भी मोटिवेट नहीं कर रहा कि मैं क्लास लेना चाहता हूँ, बट आप ये समझते हो कि तीन घंटे पढ़ ली और बस है, क्योंकि इतना टाइम तो आपको इससे कहीं ज़्यादा टाइम तो एग्जाम में भी बैठना पड़ेगा, वहाँ पे कंसंट्रेशन कैसे बनाओगे ये सोचो। रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएगा, जो मतलब नहीं पढ़ना चाहते ना तो रिकॉर्डेड देख लेना, बट जो यहाँ समझ आएगा आपको वो रिकॉर्डेड में समझ नहीं आएगा। रिकॉर्डेड आप रख लोगे अपने मोबाइल में सेव करके उसका लिंक, बट मुझे पता है कि जिसने नहीं पढ़ना वो पढ़ेगा नहीं उससे। रिकॉर्डेड तो फिर ये होता है ना कि हमें ये लगता है कि ये तो हमारे पास है ही, कभी भी पढ़ लेंगे, वो फिर कभी भी आता नहीं है। ठीक है, तो हम स्टार्ट कंटिन्यू करते हैं। जिस बच्चे को जाना हो चले जाओ, उसका रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएगा। ठीक है, अगर किसी को रियल में प्रॉब्लम है तो कोई बात नहीं। इसकी फैक्टराइजेशन होगी। अच्छा, अब कॉम्प्लेक्स नंबर के, चलो आप इस टॉपिक से बोर हो गए, अब कॉम्प्लेक्स नंबर को स्टार्ट करते हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर में दो चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट होती है, एक मोड ऑफ जेड और एक आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड। इतने सारे क्वेश्चन पेपर में आते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा। मोड ऑफ जेड के बारे में सबसे बड़ा जो भ्रम बच्चों के मन में होता है ना, वो ऐसे क्वेश्चन को लेके होता है कि जैसे मान लो जेड आ गया वन प्लस आइटा और मैं लिख दूँ यहाँ पे cos theta plus iota sine theta, और मैं आपसे कहूँ कि मोड जेड निकालो, तो बच्चा है ना कंफ्यूजन में पड़ जाता है कि इतने बड़े कॉम्प्लेक्स नंबर का मोड कैसे निकाले। आप बस हमेशा ध्यान रखना, मल्टीप्लाई हो या डिवाइड हो तो आपको वो फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में डिवीजन में कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर होना अलग अलग, उनको सिंप्लीफाई नहीं करना। आप न्यूमिनेटर का मोड अलग निकालो, डिनोमिनेटर का मोड अलग निकालो, दोनों को आपस में डिवाइड कर दो। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि mod of Z one by Z two हो तो उसका answer mod Z one by mod Z two होता है। ऐसे ही मल्टीप्लिकेशन में mod Z one into Z two हो तो mod Z one into mod Z two होता है। ऐसे ही मोड जेड की पावर एन हो तो आप मोड जेड निकाल के उसकी पावर एन कर दो। मतलब कि कॉम्प्लेक्स नंबर की पावर नहीं करनी, जो उसका मोड आएगा ना उसकी पावर। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मोड जो आता है वो एक कांस्टेंट नंबर आता है और उसकी फाइव पावर करनी आसान होती है, वन प्लस आइटा की फाइव पावर करनी थोड़ी सी बच्चों को मुश्किल लगती है। तो इसका मोड बताओ क्या आएगा, वन प्लस आइटा का होता है वन प्लस वन, और नीचे भी तो देखो कितना आसान होता है, कोस स्क्वायर थीटा प्लस में साइन स्क्वायर थीटा। तो नीचे तो दिखते ही आप लिखा ही मत करो, ये तो वन ही होता है, तो आंसर कितना आ गया, रूट टू आ गया। तो हमेशा आपको बात ध्यान रखनी है, जब भी मल्टीप्लिकेशन में या डिवीजन में कॉम्प्लेक्स नंबर हो गए, चाहे पाँच हो, चाहे जैसे क्वेश्चन ऐसा आता ना mod Z one Z two Z three upon Z four और जेड फाइव, तब भी आप इनको सिंप्लीफाई नहीं करते, बस आप अलग अलग सबका मोड निकालते और सबको आपस में मल्टीप्लाई या डिवाइड कर देते जैसा क्वेश्चन में गिवन है, इस तरह से। लेकिन अगर प्लस माइनस में हुआ, कभी ऐसा हुआ वन प्लस आइटा अपॉन, देखो देखो, मैं ये कह रहा हूँ आपको कि मल्टीप्लाई में जब फ़ंक्शन आए ना ऐसे तो उनका मोड निकालने के लिए इनको पहले मल्टीप्लाई नहीं करना अलग अलग मोड निकाल के उनके जो आंसर्स आएँगे ना, उनको आपस में मल्टीप्लाई या डिवाइड करना है। लेकिन अगर प्लस माइनस में आ गया तो आप ये नहीं कर सकते, इसका मोड अलग निकाल दो, इसका अलग निकाल दो और उसका आंसर माइनस कर दो, ऐसा गलत हो जाएगा, ठीक है? तो उसको फिर पहले आप क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। अब जैसे ये क्वेश्चन है, इसका मोड निकालना है आपको, तो ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। मोड जेड आप निकालोगे तो मोड का फॉर्मूला क्या होता है, रियल पार्ट यानी कि टू रूट थ्री, इसका स्क्वायर, बीच में साइन प्लस का ही लगेगा, हमेशा ध्यान रखना, प्लस, और यहाँ पे आयटा का जो कोफिशिएंट यानी कि इमेजिनरी पार्ट माइनस टू, उसका स्क्वायर, तो ये हो गया टू का square four, four into three यानी कि twelve plus four sixteen, sixteen का रूट हो गया फोर। मोड तो बिल्कुल आसानी से आ गया। अब बात आती है आर्ग्यूमेंट की। देखो आर्ग्यूमेंट में ज़्यादातर बच्चों को आपको पता है डाउट आती है, मैं आपको आज ऐसा तरीका बता देता हूँ कि आर्ग्यूमेंट हर कॉम्प्लेक्स नंबर का आप निकाल पाओगे। आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, जो ये जेड होता है ना, ये किसी न किसी क्वाड्रेंट के अंदर लाई करेगा, आपको पता है, और चार तो इस प्लेन के अंदर होते हैं क्वाड्रेंट। आप चीज़ें सीखो ना तो हमेशा पूरी सीखो, ताकि पेपर में कोई क्वेश्चन आए तो आपको यूँ नहीं है कि एक बार ट्राई कर लेते हैं, हो गया तो ठीक है, नहीं तो छोड़ देंगे। उतना टाइम नहीं होता कि आपने ट्राई भी किया और छोड़ दिया और आंसर नहीं निकला तो, तो डबल अपना नुकसान हो गया। कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर होता है ना, देखो या तो यहाँ होगा या यहाँ या फिर यहाँ या यहाँ, मतलब कि चार क्वाड्रेंट में होगा। लेकिन हो सकता है कॉम्प्लेक्स नंबर यहाँ हो तो फिर हम उसको ये नहीं बोल सकते क्वाड्रेंट में है, ये एक्सिस के ऊपर है। एक नंबर यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, ये यहाँ, मतलब कि एक कॉम्प्लेक्स नंबर की आठ पोजीशन हो सकती है। Z may lie at eight positions. और मैं आपको ये बता दूँ कि आठ की आठ पोजीशन के ऊपर जो कॉम्प्लेक्स नंबर लाई करते हैं उनका आर्ग्यूमेंट निकालने का क्या तरीका होता है। फिर तो आप किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का आर्ग्यूमेंट निकाल दोगे, क्योंकि इन आठ पोजीशन के अलावा कोई कॉम्प्लेक्स नंबर कहीं लाई कर ही नहीं सकता। तो पहले तो हम बात करते हैं कि जब कोई complex number when z lies in any quadrant, पहले मैं आपको क्वाड्रेंट के बारे में बताता हूँ। क्वाड्रेंट के अंदर लाई करता है तो कॉम्प्लेक्स नंबर का आर्ग्यूमेंट कैसे निकालते हैं। अच्छा, पेपर में एक लिखा आएगा आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड और एक लिखा आता है principal argument of z, principal argument of z. Principal argument को एम्पलीट्यूड भी बोलते हैं, एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड ऑफ जेड। तो इसका मतलब आर्ग्यूमेंट तो कितना भी हो सकता है कॉम्प्लेक्स नंबर का, यानी कि जैसे मान लो आपने 30 डिग्री निकाल दिया और 30 डिग्री ऑप्शन में नहीं है, तो मैं आपको बता रहा हूं कि क्या ऑप्शन में होगा। इसमें 360 या तो प्लस कर दो या क्या कर दो, माइनस कर दो, मतलब कि आपका आंसर आ गया 30 डिग्री और 30 डिग्री कहीं ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहा आपको दूर दूर तक, और आप श्योर हो कि हमारा आंसर सही है, तो आप क्या करना, उस 30 डिग्री यानी कि पाई बाय सिक्स में टू पाई ऐड कर दो या टू पाई माइनस कर दो। टू पाई जरूरी नहीं है, टू पाई का मल्टीपल यानी कि three sixty into two, three sixty into three, three sixty into four, यानी कि 360 को कितनी भी बार आप प्लस कर दो, कितनी भी बार माइनस कर दो, वे सारे ही आर्ग्यूमेंट कहलाते हैं उस कॉम्प्लेक्स नंबर के। बट प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट जो होता है ना, उसकी क्या होती है बच्चों, एक पर्टिकुलर रेंज होती है। आप बताओ, किसी बच्चे को पता है क्या प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की क्या रेंज होती है, मेरे को बता दो।
बस रेंज के ऊपर फिर हम बात करेंगे कि उसी रेंज के अंदर जो आंसर आएगा ना, उसको हम प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट बोलेंगे, बाकियों को नहीं बोलेंगे। प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की क्या रेंज होती है बताओ, मेरे माइंड में नहीं आ रहा इसलिए पूछ रहा हूँ आपसे मैं। प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की रेंज बता दो। जीरो से पाई नहीं, गलत नहीं बतानी, सही बतानी है। प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की रेंज, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैं आपसे इसलिए क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ये एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो आपके दिमाग में होना चाहिए, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर क्या है आंसर निकाल देते हैं, बट अगर मैंने एग्जाम में प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट ही दे दिया क्वेश्चन में तो फिर आप उसमें फंस सकते हो ना। तो हमेशा आप ध्यान रखना, जो प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट होता है जेड का, वो हमेशा बिलोंग करता है माइनस पाई से पाई। माइनस पाई के ऊपर ओपन ब्रैकेट लगानी है, पाई के ऊपर क्लोज ब्रैकेट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। जो चीज़ मैं आपको ये बता रहा हूँ ना, ये पूछी जा सकती है, तो आप श्योर हो जाओ कि एक दो क्वेश्चन इसमें से पक्का आएंगे और वही आपकी रैंक डिसाइड करेंगे। माइनस पाई से पाई होती है, माइनस पाई इंक्लूड नहीं होता, पाई इंक्लूड होता है, तो ये प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट की रेंज होती है। तो कभी प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट आपसे पूछ लिया तो माइनस वन एटी से छोटा नहीं हो सकता, वन एटी से बड़ा नहीं हो सकता, उसके बीच में आंसर आएगा। बट सिर्फ आर्ग्यूमेंट पूछ लिया तो आपका जो आंसर आ रहा है अगर वो ऑप्शन में है तो वही टिक कर देना, नहीं है तो उसमें 360 प्लस या 360 माइनस करके देख लेना, 360 से भी बात नहीं बने तो 720 कर लेना, ऐसे। तो किसी भी क्वाड्रेंट में जेड लाई करता है तो पहले मान लो जेड है x plus iota y, step one, इसमें आप क्या निकालो, थीटा निकालो। थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, टेन इनवर्स इमेजिनरी। स्क्रीन एक बार आप ना रिज्वाइन कर लो, स्क्रीन तो आ रही है, एक बार आप रिज्वाइन करके देखो। चलो एक मिनट का ब्रेक देते हैं तुम्हारी वजह से। देखो बच्चों अभी किसने रिज्वाइन किया है तो आ रही है क्या स्क्रीन? स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को।
अभी करते हैं बच्चों, एक मिनट में स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको ये कह रहा था कि अगर पहले क्या निकालो, आप थीटा निकालो। थीटा क्या होता है? Tan inverse y by x, और वाई का मतलब आप समझ गए इमेजिनरी पार्ट होता है, और ये क्या होता है? रियल पार्ट। यानी इमेजिनरी पार्ट को रियल पार्ट से डिवाइड कर दो, प्लस माइनस के साइन को इग्नोर कर दिया करो आप थीटा निकालते वक्त, क्योंकि मोड इसलिए लगाया कि कोई उसकी वैल्यू ना रहे। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे आप ऐसे बना लो ये टेबल, यहाँ लिखो क्वाड्रेंट और यहाँ लिखो उसका argument, argument of Z. Theta आपको निकालना है, और जो ये वाला थीटा होगा ना, ये क्या होगा, हमेशा अक्यूट होगा, अक्यूट ऑलवेज, ये थीटा हमेशा अक्यूट होगा। तो जो जेड है वो मान लो क्वाड्रेंट ऑफ जेड, वो या तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा या सेकंड में होगा या थर्ड में होगा या फोर्थ में होगा। अब मैं सबके लिए आपको तरीका बता देता हूँ, फिर उसके बाद सारे क्वेश्चन ही खत्म हो जाएंगे। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कितना होगा, थीटा। थीटा कौन सा, अब थीटा मत बोलना, ये ऊपर वाला थीटा जो आपने ऊपर थीटा निकाला है thirty degree, sixty degree, forty five degree, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में हुआ तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस थीटा हो जाएगा, बस ये हो गया। अगर सेकंड में हुआ तो पाई माइनस थीटा कर देना, और अगर थर्ड में हुआ तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई, यानी कि पाई माइनस थीटा की जगह क्या कर दो, थीटा माइनस पाई कर देना। इतनी सी बात बस सीख लो। फर्स्ट में हुआ, फोर्थ में हुआ तो ये होएगा, सेकंड और थर्ड में हुआ, सेकंड में पाई माइनस थीटा, थर्ड में थीटा माइनस पाई। और आप एक चीज बिल्कुल अच्छे से देखो, ये दोनों जो आर्ग्यूमेंट है, ये दोनों, ये नेगेटिव है, क्योंकि मैंने क्या बताया ऊपर आपको, जो थीटा होगा ना वो अक्यूट एंगल होगा, 90 से छोटा, तो 90 से छोटी वैल्यू में से आप 180 माइनस कर रहे हो तो नेगेटिव ही आएगा, और ये, ये भी नेगेटिव है, और 180 में से 90 से छोटी वैल्यू माइनस करोगे, ये दोनों क्या है, पॉजिटिव है। तो आप हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर फर्स्ट या सेकंड क्वाड्रेंट में है तो उसका आर्ग्यूमेंट हमेशा पॉजिटिव होता है, और अगर सेकंड या थर्ड क्वाड्रेंट में है तो उसका आर्ग्यूमेंट क्या होता है, नेगेटिव होता है। वो उसका रीजन होता है ना, जिस बच्चों को थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स नंबर की नॉलेज है, देखो ऐसे होता है। मान लो ये एक लाइन है, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर लाई करता है, आर्ग्यूमेंट होता क्या है, आप इधर से चलना स्टार्ट करो हमेशा, एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से चलना स्टार्ट करो और एंटी क्लॉकवाइज ऐसे ऐसे चलना स्टार्ट करो। इस लाइन तक पहुंचने में जितना एंगल आपने ट्रेवल किया है उसको हम क्या बोलते हैं, आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में मान लो यहाँ पे भी होता है कॉम्प्लेक्स नंबर इधर, तभी तो आप क्या कहते हैं, यहाँ से चलना स्टार्ट किया, ये देखो वन एटी से छोटा ही है, वन एटी से छोटा, लेकिन आप जैसे ही थर्ड क्वाड्रेंट में एंट्री करोगे ना, मान लो यहाँ पे एंट्री कर गई, तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो आप एंगल चलोगे वो 180 से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, 180 से बड़ा। लेकिन मैंने आपको क्या बताया था अभी कि प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट 180 से बड़ा नहीं हो सकता। फिर आपका दिमाग ये काम करेगा कि अब की बार एंटी क्लॉकवाइज चलने की बजाय क्लॉकवाइज चलना स्टार्ट कर दो। ये देखो इतना, मान लो ये 120 है, ये मान लेते हैं 60 है, तो ये 120 हो गया। तो लेकिन 120 जब आप एंटी क्लॉकवाइज चलोगे तब तो एंगल को पॉजिटिव ट्रीट करना है, जब आप क्लॉकवाइज चलते हो तो एंगल को क्या करते हैं, नेगेटिव ट्रीट करते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जब भी थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में आप पहुंचोगे ना तो आर्ग्यूमेंट आपका क्या आएगा, नेगेटिव, क्योंकि वो 180 से बड़ा हो जाता है और 180 से बड़ा अपने को चाहिए नहीं। तो इसलिए हम एंटी क्लॉकवाइज चलने के बजाय क्लॉकवाइज चलना स्टार्ट करते हैं। तो एक तो ये टेबल काम आएगी आपकी, जब भी किसी क्वाड्रेंट में लाई करेगा तो ये टेबल याद कर लेना। अब बात लास्ट आती है कि जब जेड किसी एक्सिस पे लाई करता है, Z lies on any axis, axis का मतलब चार तरह के एक्सिस होते हैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस, एक होता है नेगेटिव एक्स एक्सिस, एक होता है पॉजिटिव वाई एक्सिस और एक होता है negative Y axis, negative Y axis. तो इन मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ, याद नहीं करनी ये चीज़ें। ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, मान लो हम इस रेड डॉट से दिखा देते हैं, ये है कॉम्प्लेक्स नंबर। मैंने अभी आपको इस डायग्राम में क्या दिखाया था कि आर्ग्यूमेंट की डेफिनेशन देखो आप क्या होती है। आर्ग्यूमेंट की डेफिनेशन ये होती है कि ये मान लो आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है ये, तो आपको है ना एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से स्टार्ट करना है, यहाँ से चलना स्टार्ट करना है रेड डॉट से, और इस कॉम्प्लेक्स नंबर तक पहुँचना है एंटी क्लॉकवाइज। ये बात है ना, एंटी क्लॉकवाइज पहुँचना है। तो ये जितना एंगल होता है ना थीटा, इस थीटा को ही क्या बोलते हैं, इस जेड का आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। अब मैंने कहा कि कॉम्प्लेक्स नंबर तो आपकी बार इस लाइन के ऊपर ही है, तो ये वाली लाइन होगी। अब इस लाइन से आप खुद सोचो, इस पॉजिटिव एक्स एक्सिस से इस डॉट तक पहुँचने के लिए आपको तो एंगल ट्रेवल ही नहीं करना पड़ा, जीरो ट्रेवल करना पड़ा। यानी कि अगर मान लो ये कॉम्प्लेक्स नंबर जेड वन है तो इस जेड वन का आर्ग्यूमेंट कितना होगा बच्चों, जीरो होगा। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कोई भी ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर आज के बाद आपको मिले कि जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे लाई करता है उसका आर्ग्यूमेंट क्या होगा, हमेशा जीरो। अभी मैं आपको एग्जांपल देके बताऊँगा कि ऐसे कौन कौन से कॉम्प्लेक्स नंबर होते हैं। फिर बात आती है यहाँ पे, मान लेते हैं यहाँ पे हो जाए जेड टू, तो आप खुद सोच लो कि यहाँ से लेके यहाँ तक आने में एंटी क्लॉकवाइज आना है तो कितना आपको एंगल ट्रेवल करना पड़ा, पाई, यानी कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू कितना होगा, पाई होगा। फिर आप बात करते हैं इसकी, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रेवल करने में देखो आपको 90 डिग्री ट्रेवल करना पड़ा है, यानी कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड थ्री कितना होगा, पाई बाय टू होगा, 90 डिग्री। तो जैसे ही क्वेश्चन आएगा ना तो ये डायग्राम बनाना नहीं है आपको, आपके दिमाग में आना चाहिए। ये डायग्राम दिमाग में बिठा लो कि नेगेटिव एक्स एक्सिस, नेगेटिव का मतलब क्या होता है, जैसे ये नंबर क्या होगा माइनस टू, ये नंबर कितना होगा थ्री, ये नंबर कैसा होगा, तो ये क्या होता है zero comma three, zero comma three का मतलब क्या होता है जीरो प्लस में थ्री आइटा, यानी कि प्लस का थ्री आइटा होगा। यहाँ पे जो नंबर होगा जेड फोर वो क्या होगा जीरो माइनस फोर आइटा, क्योंकि ये पॉइंट क्या होता है जीरो कोमा माइनस फोर होता है, तो इस पॉइंट को ही तो ये लिखते हैं ना, यानी कि माइनस फोर आइटा ऐसा। तो जब माइनस फोर आइटा आएगा, माइनस फाइव आइटा आएगा, minus seven by three iota आएगा, तो उनका आर्ग्यूमेंट हमेशा ही क्या होगा, माइनस पाई बाई टू। क्योंकि मैंने बताया ना, अब क्लॉकवाइज चलोगे ऐसे तो एंगल तो 90 डिग्री है, बट क्लॉकवाइज चलोगे तो वो नेगेटिव काउंट होगा। तो जेड फोर का जो आर्ग्यूमेंट होगा वो क्या होगा, माइनस पाई बाई टू होगा, माइनस पाई बाई टू। अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ, देखो ये वाले, अगर मान लो हम कहें कि आर्ग्यूमेंट ऑफ थ्री क्या होगा, आर्ग्यूमेंट ऑफ सेवन क्या होगा, argument of seven root three by two क्या होगा। आप ये सोचो ये सारे के सारे रियल नंबर है और वो भी पॉजिटिव है, तो ये कहाँ होंगे सारे। थ्री का मतलब पता है क्या होता है कॉम्प्लेक्स नंबर में, थ्री का मतलब होता है थ्री प्लस जीरो आइटा, और ये पॉइंट क्या होता है थ्री कोमा जीरो, और थ्री कोमा जीरो आपको पता है कहाँ पे होता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के ऊपर होता है, है ना, वाई तो जीरो है यहाँ पे, तो इसका आर्ग्यूमेंट जीरो, इसका भी जीरो, इसका भी जीरो। बस शक्ल याद कर लो आज के बाद ऐसे क्वेश्चंस की। फिर मैं कहूँ कि नंबर तो रियल है बट वो क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, argument of minus seven by three आ गया, argument of minus eight root three by five आ गया। इन सब का आर्ग्यूमेंट क्या होगा आपका वन एट्टी, वन एट्टी, क्योंकि ये नेगेटिव साइड में चला गया ना, देखो नेगेटिव साइड है तो ये आ गया आपका पाई। इसी तरह से यानी कि ये दोनों के दोनों नंबर देखो क्या है, प्योरली रियल बोलते हैं ना, जिसमें आइटा नाम का कोई नहीं होती वैल्यू, वो प्योरली रियल नंबर होते हैं। प्योरली रियल है बट पॉजिटिव है, तब आर्ग्यूमेंट क्या होगा जीरो। प्योरली रियल है बट नेगेटिव है, आर्ग्यूमेंट क्या होगा पाई। बट आपको ऐसे याद ही नहीं करना, आपको माइनस थ्री दिखते ही आप ये देख लेना कि माइनस थ्री होता कहाँ पे है, नेगेटिव साइड में होता है एक्स एक्सिस के ऊपर, तो आर्ग्यूमेंट क्या हो जाएगा पाई हो जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी नंबर होता है ऐसा जीरो कॉमा थ्री, और जीरो कॉमा थ्री को कॉम्प्लेक्स नंबर में लिखना हो तो ऐसे लिखेंगे थ्री आइटा, ये थ्री आइटा हो गया एक, तो ये हो गया थ्री आइटा। यानी कि अब मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ऐसा क्वेश्चन अगर आएगा ना कि आप आर्ग्यूमेंट लिखो, आइटा का लिखो, आर्ग्यूमेंट लिखो टू आइटा, आर्ग्यूमेंट लिखो फाइव आइटा, यानी कि इसमें रियल पार्ट नहीं आएगा, सिर्फ इमेजिनरी इमेजिनरी पार्ट होगा। सबका आंसर क्या होगा पाई बाय टू, कुछ भी आ जाए बस अकेला आइटा होना चाहिए, उसके बाद कांस्टेंट टर्म कुछ भी हो बट वो पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर कांस्टेंट टर्म नेगेटिव हो जाएगी, माइनस आइटा हो गया, माइनस फाइव आइटा हो गया, तो इनका आंसर क्या आ जाएगा माइनस पाई बाय टू आ जाएगा। बस इस तरह की चीज़ें आपको याद रखनी है। अब ये बस जो मैंने आपको बताया ना आर्ग्यूमेंट के बारे में, ये चीज़ सीख लो, आपके सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। अब जैसे ये क्वेश्चन पे आते हैं हम, आपको इसका आर्ग्यूमेंट निकालना था। सबसे पहले आप ये देखा करो ये कॉम्प्लेक्स नंबर किस क्वाड्रेंट में है, two root three minus two, जहां एक्स पॉजिटिव होता है वाई नेगेटिव होता है। ये तो देखते ही आपको बात पता लग जानी चाहिए कि क्या होता है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर पहले आप निकालो थीटा। थीटा होता है टेन इनवर्स टू आइटा का coefficient by two root three, यानी वन बाय रूट थ्री, और टेन की value one by root three होती है थर्टी डिग्री पे, यानी कि पाई बाय सिक्स। लेकिन अपने को तो आर्ग्यूमेंट चाहिए फोर्थ क्वाड्रेंट में। फोर्थ क्वाड्रेंट में मैंने क्या बताया था, अगर ये थीटा है तो आंसर अपना कितना होता है माइनस थीटा होता है, यानी कि माइनस पाई बाय सिक्स इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो फोर और माइनस पाई बाय सिक्स ये ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा।
आर्ग्यूमेंट में आज के बाद कोई भी आपको मिस्टेक करनी है नहीं। अब एक चीज़ ये, one plus iota upon one minus iota कितना होता है, हमेशा याद रखना आयटा कैसे होता है, रैशनलाइज कर लो, वन प्लस आयटा से मल्टीप्लाई करो, वन प्लस आयटा से डिवाइड, आपको पता लग जाएगा कि आयटा आंसर आएगा। फिर अगर one minus iota upon one plus iota हो तो रैशनलाइज करोगे क्या आएगा, माइनस आयटा। ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। वन प्लस आयटा का स्क्वायर, स्क्वायर खोलोगे A, A square plus B square वाला फॉर्मूला, टू आयटा आएगा। वन माइनस आयटा का होल स्क्वायर ये आएगा माइनस के टू आयटा। आयटा का रेसिप्रोकल कभी करना पड़ जाए, आयटा नीचे है ऊपर भेज दो, साइन क्या कर दो माइनस का। कभी ऐसा है मान लो इतना ऐसा क्वेश्चन आ गया, अब आप इसको रैशनलाइज करके सोल्व करने की कोशिश करोगे, नहीं ऐसा नहीं करना, माइनस वन बाय टू तो है ही, आयटा को ऊपर भेज रहे हो नीचे की बजाय तो आप माइनस आयटा कर देना, तो मतलब आप समझोगे, देखो कितना आसानी से आंसर आ गया। तो ये बातें आपके दिमाग में पहले से होनी चाहिए। तो अब आप खुद देखो, मैंने इसका आपसे आर्ग्यूमेंट पूछा है और उसको नाम दे दिया अल्फा, लेकिन आप ये सोचो कि ये जो चीज़ लिखी हुई है ना, ये आयटा लिखी हुई है, तो मतलब अल्फा जो है वो है आर्ग्यूमेंट ऑफ आयटा। और अभी तो मैंने बताया था आयटा का आर्ग्यूमेंट कितना होता है, पाई बाय टू। और ये जो चीज़ लिखी हुई है ये डायरेक्ट तो मैं नहीं कह सकता, बट सोल्व तो कर ही सकते हैं हम इसको, one plus iota one minus iota upon one minus iota, तो one minus iota upon two होगी, तो one by two minus iota by two हो गया, ये जेड हो गया मान लो आपका, है ना। इसका आर्ग्यूमेंट निकालना है अपने को। तो देखो ये दोनों नंबर जब सेम होते हैं ना, one by two one by two, तो आपको पता है थीटा कितना आता है, पाई बाय फोर आता है ना, थीटा पाई बाय फोर आएगा। तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर है कौन से क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में है, फोर्थ में है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाय फोर। तो यानी कि बीटा कितना आ गया, माइनस पाई बाय फोर। ये तो आपको देखना ही पड़ेगा। देखो ये नंबर है, थीटा निकालोगे तुम, अगर मान लो ऐसे निकालते हो कि one by two by one by two, मैं कहता हूँ जब ये दोनों सेम हो तो हमेशा आंसर वन ही आएगा, और टेन इनवर्स वन का आंसर कितना होता है, pi by four. Fourth quadrant में है तो उसके आगे बस क्या लगा दो, नेगेटिव लगा दो। आपको निकालना है अल्फा प्लस बीटा, यानी कि 90 डिग्री में से 45 डिग्री माइनस करना है आपको, है ना। तो आंसर कितना आ जाएगा, 45 डिग्री आ जाएगा, पाई बाय फोर, ये हो गया। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी पोलर फॉर्म। सबसे पहले तो पोलर फॉर्म का यूज कहाँ पे करना है और होती क्या है ये। मान लो कोई कॉम्प्लेक्स नंबर जेड है, एक्स प्लस आइटा वाई, तो जेड को आप क्या लिख दो, r into cos theta plus में आइटा साइन थीटा, वेयर जो ये आर होता है ना, ये होता है जेड का मोड, और थीटा, थीटा वो वाला थीटा नहीं होता जो मैंने निकाला था वहाँ पे अक्यूट एंगल, वो थीटा नहीं, थीटा यहाँ पे क्या होता है, आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड होता है। जो आप जेड का आर्ग्यूमेंट निकालते हो उसको क्या बोला गया है यहाँ पे, थीटा। तो पोलर फॉर्म का मीनिंग ये होता है कि अगर आपको if you know mod z and argument of z, अगर आपको एग्जामिनर मोड जेड की वैल्यू दे दे और आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड की वैल्यू दे दे, then you can write You can write Z यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर आप लिख सकते हो। 2020 में ये क्वेश्चन पूछा गया कि एग्जामिनर ने क्या है मोड जेड बता दिया और आर्ग्यूमेंट जेड बता दिया और कहा कि जेड बताओ अब आप। तो अगर अपने को पोलर फॉर्म की नॉलेज नहीं होगी तो फिर हम जेड तो बता ही नहीं पाएँगे। तो कभी भी आपको किसी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस पता हो और आर्ग्यूमेंट पता हो, इस फॉर्मूले के अंदर मॉडुलस की जगह आर की जगह पुट कर देना और जो आर्ग्यूमेंट है उसको थीटा की जगह पुट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपको पोलर फॉर्म बतानी है इस कॉम्प्लेक्स नंबर की। तो मैंने कहा, क्या कहा आपको, पोलर फॉर्म का मतलब होता है एक आर निकाल लो और एक उसका आर्ग्यूमेंट निकाल लो और इस फॉर्मूले में पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। जेड है आपका माइनस वन माइनस आइटा। मुझे ये नंबर ऐसा दिखाई देता है माइनस वन माइनस वन। इसका मोड जो होगा यानी आर जो होगा वो होगा रूट टू और आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट आप समझ रहे हो ये दोनों इक्वल है ना, देखो इक्वल है, ये इक्वल है तो यानी कि पाई बाय फोर और क्वाड्रेंट कौन सा है ये थर्ड। थर्ड क्वाड्रेंट में मैंने आपको क्या बताया था, थीटा माइनस पाई बताया था मैंने आपको, थीटा माइनस पाई यानी कि pi by four minus pi, तो ये कितना होता है minus three pi by four. तो आर्ग्यूमेंट यहाँ से कितना आ गया बच्चों, आर्ग्यूमेंट आ गया minus three pi by four. इतना जल्दी आपको निकालना है पेपर के अंदर। अब आप निकालोगे क्या, जेड। जेड होता है r into cos theta plus iota sine theta. R कितना है root two into cos of theta. Theta देखो minus three pi by four है, कोस के अंदर तो नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव कोई फर्क ही नहीं पड़ता, तो मैं इसको सीधा ही थ्री पाई बाय फोर लिख रहा हूँ। और आयोटा साइन यहाँ पे क्या लिखोगे आप, minus three pi by four, और आपको ये तो पता ही है कि ये माइनस साइन का बाहर आ जाएगा तो आंसर अपना ऑटोमेटिकली ये आ जाएगा iota sine three pi by four. तो कभी भी आप याद रखना, आपको कॉम्प्लेक्स नंबर का कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हो पोलर फॉर्म तो लिख ही सकते हैं, लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर ना देके आपको ये कह देता कि ये है आर्ग्यूमेंट और ये है उसका मॉडुलस, तो कॉम्प्लेक्स नंबर लिखो, तब भी आप कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे लिख सकते थे। उसके बाद दो चीज़ें आप फिक्स है याद रखना। आपको मैं कहूँ कि आर्ग्यूमेंट बताओ ओमेगा का, ओमेगा क्या का आर्ग्यूमेंट क्या होगा। पेपर में ये क्वेश्चन आ गया सिर्फ, मान लो कि स्टेटमेंट वन है आर्ग्यूमेंट ऑफ ओमेगा और स्टेटमेंट टू है मान लो आर्ग्यूमेंट ऑफ ओमेगा स्क्वायर, और इसका आंसर मैं कहता हूँ अल्फा है, इसका आंसर बीटा है, और मैं आपसे पूछूँ अल्फा प्लस बीटा, और मान लो आप सब बच्चों को पता भी है ओमेगा का आर्ग्यूमेंट आपको पता है और ओमेगा स्क्वायर का आर्ग्यूमेंट पता है, तो और आप आंसर लिखते हो मान लो ऑप्शन में आ गया आपका जीरो समथिंग ऐसा करके आ गया, लेकिन वो आंसर आपका गलत माना जाएगा। इस बात से मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो ओमेगा वर्ड है ना, ये इंग्लिश का डब्ल्यू है, है ना, डब्ल्यू। जब तक इस ओमेगा के बारे में आपको ये ना कहे कि where omega is the complex cube root of unity, complex cube root of unity, क्योंकि क्यूब रूट ऑफ यूनिटी आपको पता है तीन होते हैं, वन, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, तो ये दोनों जो है ना वो कॉम्प्लेक्स इमेजिनरी वाले होते हैं, ये रियल वाला होता है। Complex cube root of unity, जब तक पेपर में ये स्टेटमेंट ना लिखी आए तब तक आप इसको ओमेगा नहीं मान सकते। तब तक आप इसको जैसे एक्स होता है जैसे वाई होता है वैसे ये डब्ल्यू है, इंग्लिश अल्फाबेट डब्ल्यू है, तो आपका आंसर होगा कैन not be determined, क्योंकि अपने को पता ही नहीं कि ये डब्ल्यू और डब्ल्यू स्क्वायर कौन से कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो हमेशा ध्यान रखना मेरी बात, जब तक आपको एग्जामिनर ये ना कहे कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो डब्ल्यू है ना वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तब तक आप इसको वो वाला ओमेगा नहीं मान सकते, और अगर कह दे तो फिर हमेशा इसको ये मानना।
ये ओमेगा होता है और ये ओमेगा स्क्वायर होता है, बस ये इतनी सी बात है। तो अब ओमेगा का आर्ग्यूमेंट आगे से आप ध्यान रखोगे डायरेक्ट, इसका आर्ग्यूमेंट अगर मैं आपको निकालने के लिए बोलूँ तो देखो ये नीचे वाला टू है ना, इसको भूल जाओ आप, क्योंकि तो दोनों के साथ डिवाइड होगा। रूट थ्री बाई वन, तो थीटा तो आ गया सिक्सटी डिग्री है ना, यानी कि पाई बाय थ्री। बट ये क्वाड्रेंट कौन सा है, माइनस वन बाय टू और रूट थ्री बाय टू, यानी कि ये तो सेकंड क्वाड्रेंट है। और सेकंड क्वाड्रेंट में जो अपना आर्ग्यूमेंट होता है वो होता है पाई माइनस थीटा करके, pi minus pi by three यानी कि टू पाई बाय थ्री। तो हमेशा आप ध्यान रखोगे आगे से कि ओमेगा का आर्ग्यूमेंट होता है वन ट्वेंटी डिग्री यानी कि टू पाई बाय थ्री। और ओमेगा स्क्वायर का क्या होता है, ये प्रॉपर्टी आपने पढ़ी है कि जेड बार का अगर आर्ग्यूमेंट निकालना हो तो माइनस आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड होता है ना, माइनस आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड। Omega और ओमेगा स्क्वायर एक दूसरे के कंजुगेटेड होते हैं, आप इसका ओमेगा का कंजुगेट निकालोगे तो वो यही तो आएगा, और यही वैल्यू क्या है, ओमेगा स्क्वायर है, यानी कि ओमेगा का कंजुगेट निकाल दो ओमेगा स्क्वायर निकल आएगा, ओमेगा स्क्वायर का कंजुगेट निकाल दो ओमेगा पे पहुंच जाओगे। ऐसे ही ओमेगा का स्क्वायर कर दो ये आ जाएगा, इसका स्क्वायर कर दो ये आ जाएगा, है ना, एक ही बात होती है। तो अगर आपको ओमेगा स्क्वायर का कंजुगेट निकालना हो तो आप सीधा क्या कर देना, इसका नेगेटिव कर देना, क्योंकि ये इसका क्या है, कंजुगेट है। अब एक बच्चे के दिमाग में ये भी आएगी बात की प्रॉपर्टी तो ये भी होती है ना कि आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड की power n equal to n times of argument of z. तो इसका आंसर फिर ओमेगा स्क्वायर में टू आगे लाके two into two pi by three होना चाहिए था, मतलब कि फोर पाई बाय थ्री। लेकिन फोर पाई बाय थ्री बच्चों सोचो आप कितना होता है, टू फोर्टी होता है, और प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट तो वन एटी से बड़ा होता ही नहीं, तो ये आपका आंसर गलत नहीं है। बट अगर प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट पूछ ले तो ये आंसर गलत है और ये आंसर सही है, क्योंकि माइनस वन एटी से छोटा है, देखो माइनस वन ट्वेंटी, तो बस सारी बातें मैटर करती है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आर्ग्यूमेंट ऑफ ओमेगा क्या होता है और आर्ग्यूमेंट ऑफ ओमेगा स्क्वायर। देखो पेपर के अंदर भी तो आपको सोल्विंग करनी पड़ेगी अगर आ गया। शुरू से ही अगर आप कुछ बातें याद रखोगे जो मैं कह रहा हूँ, उसमें से मान लो सेवेंटी परसेंट भी आपको याद रहती है तो भी इनफ है ना। पेपर में कुछ तो आपको दिमाग में है कि हमें ऐसे निकालना पड़ता है ओमेगा का आर्ग्यूमेंट और ओमेगा स्क्वायर का आर्ग्यूमेंट, और याद रहेगी तो फिर तो बात ही क्या है। इसमें आपको वैल्यू बतानी है के की, जिसके लिए एक कॉमन रूट हो, इन दोनों इक्वेशन में एक कॉमन रूट। तो मैं ये क्वेश्चन सोल्व करके आपको नहीं दिखा रहा, सिर्फ आपको मैं एक कॉमन रूट की कंडीशन बता रहा हूँ। अगर मान लो इक्वेशन है a x square plus b x plus c equal to zero, और फिर है आपका एक इक्वेशन और लिख लो a x square plus b x plus c equal to zero. ये दो इक्वेशन है, अलग अलग करना है तो इसको a one b one c one कर दो, इसको a two b two c two कर दिया, ऐसे लिख लिया करो आप। अगर इन दोनों इक्वेशन में एक रूट कॉमन है, वन कॉमन रूट, तो उसकी कंडीशन क्या होती है, देखो सर्कल बना लो ए बी सी, पहले ए बी फिर बी सी फिर सी ए, यहाँ लिखो ए बी ए बी, Into B C B C equal to C A C A ऐसे लिख दिया करो। बीच में साइन लगा दो माइनस का। अब क्या लिखा करो आप? ये तो ये देखो दो टर्म है, ये अकेली है तो इसको दो बनाना है तो इसका क्या कर दो? स्क्वायर कर दो। फिर बारह इक्कीस लिख दो, बारह इक्कीस, फिर बारह इक्कीस, फिर बारह इक्कीस। बारह इक्कीस की जगह इक्कीस बारह लिख दोगे ना, तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये इसमें से माइनस को मान लोगे तो इक्कीस बारह हो जाएगा, फिर इसमें से भी माइनस को मान लोगे इक्कीस बारह हो जाएगा, वो माइनस माइनस एडजस्ट हो जाएँगे, और इसके ऊपर तो स्क्वायर लगा हुआ है, इससे कोई फ़र्क पड़ना ही नहीं। तो बस मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इस इक्वेशन से पेपर में ये क्वेश्चन आएगा ना, चाहे बीस सेकंड फालतू लग जाए, बट जैसे मैं कह रहा हूँ वैसे करना, क्योंकि ये अगर जब तक आप लिखोगे नहीं ना ए वन बी वन तो आपकी मिस्टेक होने के चांस बढ़ जाएँगे। तो आप यहाँ पे फटाफट लिखोगे A one B one C one बस आपको ये सोचना है कि जो क्वेश्चन हमारे को आता है ना वो गलत ना हो जाए, चाहे उसमें टाइम दस सेकंड फालतू लग जाए, बट टाइम बचाने के चक्कर में अगर गलती कर दी फिर मतलब ही क्या है। यहाँ लिखो आप वन माइनस इलेवन और के, और यहाँ पे आप क्या लिखोगे वन माइनस फोर्टीन और यहाँ पे लिखोगे आप टू के। बस ये सारी वैल्यू इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर देना, आपका सोल्व करके के आ जाएगा। इस तरीके से आपको एक कॉमन रूट की कंडीशन निकालनी है। अब कई बार पेपर में ना दो कॉमन रूट का क्वेश्चन आ जाता है, और दो कॉमन रूट हो तो आपको पता है कि फिर तो सीधी कंडीशन होती है कि इनके जो कोफिशिएंट्स होते हैं ना, इनका रेशियो इक्वल होता है C one by C two. दो कॉमन रूट का मतलब क्या होता है, जैसे आप सोचोगे ऐसी कौन सी इक्वेशन होती है जिनके दोनों रूट एक जैसे होते हैं। मैंने आपको भी बताया था आज ही कि एक ये इक्वेशन है और दूसरी मान लो मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये दोनों इक्वेशन दिखने में तो अलग अलग है, बट इसके रूट कौन से है टू एंड थ्री, और इसके रूट भी बच्चों क्या है टू एंड थ्री। तो हमेशा ऐसा पक्का होगा कि इनका रेशियो वन बाय टू है तो इनका रेशियो भी वन बाय टू होगा और इनका रेशियो भी वन बाय टू होगा, तभी तो होता है। सेम नंबर से मल्टीप्लाई करोगे आप, तो इसको आप टू से कर दो, इसको थ्री से कर दो, तब तो फिर रूट चेंज हो जाएँगे ना। तो कॉमन रूट के अंदर ये होता है। बट एग्जामिनर कई बार क्या है ना, आपको सीधा नहीं बताता कि इन दो इक्वेशन के रूट कॉमन है, वो आपसे ऐसा कहेगा let the roots, let the equations x square plus three x और प्लस में nine equal to zero and a x square plus b x plus c equal to zero have a common root. वो आपको ऐसा बताएगा कि एक रूट इसका कॉमन है, देन फाइंड करो A ratio B ratio C. अब मैं आपको बताऊंगा कि एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया ना तो डायरेक्ट आप आंसर दे दोगे इसका, बट पहले कॉन्सेप्ट ये होता है कि जब भी आपको दो इक्वेशंस में से एक इक्वेशन ऐसी दिखाई दे जिसके तीनों जो कांस्टेंट होते हैं ए बी सी, उनकी वैल्यू आपको पता है, जैसे इसमें वन थ्री और नाइन तीनों वैल्यू के बारे में आपको पता है, और दूसरी इक्वेशन पे अपने को ध्यान ही नहीं देना, तो हमेशा लगभग क्वेश्चन में ऐसा होगा कि इसका जो डी आएगा ना बच्चों वो जीरो से छोटा आएगा। आप इसका डी निकाल के देखना, b square minus four a c, यानी कि ये आ गया आपका जीरो से छोटा। और आपको ये भी पता है अच्छे से कि अगर डी जीरो से छोटा आ गया, अच्छा यहाँ पे ये लिखा मिलेगा where a b c are real numbers, d अगर जीरो से छोटा आता है ना तो आपको पता है कि दोनों रूट्स कैसे होते हैं आपके इमेजिनरी होते हैं।
मान लो मैं सिर्फ अज्यूम कर रहा हूँ इसका एक रूट है अल्फा प्लस आइटा बीटा, तो बच्चों एक रूट अगर ये है तो दूसरा रूट पक्का ये होगा, क्योंकि हमने पढ़ा है कि इमेजिनरी रूट्स अकेला नहीं आता, पेयर में आता है साथ में। अब ये कहता है कि इसका एक रूट कॉमन है, तो मैं ये कहता हूँ एक रूट कॉमन है तो आप मान लो एक बार ये वाला रूट कॉमन है, अगर ये रूट इसका है, ये लो मैंने ये लिख दिया कि ये कॉमन है। अब आप कहोगे कि इस इक्वेशन का अगर एक रूट ये है, मैं इस पे नहीं जा रहा, अब इसको छोड़ दो आप, मैं कहता हूँ इस इक्वेशन का अगर एक रूट ये है तो दूसरा रूट तो हमने पढ़ा है ना ये होगा, और ये तो यही रूट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको दो इक्वेशन दे दे और कहे कि एक रूट कॉमन है, उनमें से एक इक्वेशन ऐसी है जिसके तीनों कोफिशिएंट नॉन है और उसका डी 99% क्वेश्चन में एग्जामिनर सेट करेगा लेस देन जीरो। वो आपसे कॉन्सेप्ट ये जानना चाहता है कि ये कॉन्सेप्ट बच्चे को पता है क्या नहीं, तो आप ये कहोगे इनडायरेक्टली वो हमारे को, यानी कि ये कह रहा है कि दोनों रूट कॉमन है, तो दोनों रूट कॉमन है तो बच्चों कितना आसान क्वेश्चन हो गया अब तो A by one, B by three और सी बाई नाइन इक्वल हो गए ना तीनों कोफिशिएंट, यानी कि A ratio B ratio C क्या कहोगे आप, one ratio three ratio nine. आपको कुछ लिखने की जरूरत ही नहीं है, ये तो मन में बता दोगे आप कि इसका डी नेगेटिव है, तो बस ए बी सी का रेशियो पता है क्या होगा, वन थ्री और नाइन, आप डायरेक्ट कह देना वन थ्री और नाइन, क्वेश्चन खत्म हो गया। जैसे मान लो इक्वेशन ये दे दूँ आपको five x square plus twelve x और प्लस में थर्टीन इक्वल टू जीरो, और एक इक्वेशन दे दूँ A x square plus B x plus C, इनमें ए बी सी का रेशियो बताओ, एक रूट कॉमन है तो फिर वही देखो इसका आप डी निकालोगे ना, B square minus four into A into C, वो नेगेटिव आएगा, तो दोनों रूट कॉमन हो गए, तो ए बी और सी का रेशियो क्या होगा, फाइव ट्वेल्व और थर्टीन। अब इसी क्वेश्चन को अगर मुश्किल बनाना होगा तो एग्जामिनर कहेगा कि ये ए बी सी जो है ना ये ट्रायंगल की साइड है, और आपने प्रॉपर्टी ऑफ ट्रायंगल आपका सिलेबस में हो ही गया, ये ए होती है, ये बी, सी के सामने सी होती है, तो आप ये बताओ ये फाइव ट्वेल्व और थर्टीन, पाँच बारह तेरह का तो ट्रिपलेट, पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है ना, पाइथागोरियन ट्रिपलेट है तो ये साइड क्या होती है बच्चों, हाइपोटेनियस होती है। आपसे एंगल सी पूछेगा वो, एंगल सी, एंगल सी मतलब सबसे बड़ी साइड कौन सी है, देखो सी है ना, तो सी के सामने ही तो एंगल सी होता है, और आपको पता है सबसे बड़ी साइड के सामने जो एंगल होता है ना वो सबसे बड़ा होता है, और हाइपोटेनियस के सामने जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना आ जाएगा, 90 डिग्री। तो वो इस क्वेश्चन को ऐसे बना देगा कि if these two equations have a common root where A B C are the sides of triangle A B C with usual notations, then find the value of angle C. तो देखो इसने क्वेश्चन को कहाँ से लेके कहाँ तक चला गया, बट अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ा है तो आप इसका आंसर और बता दोगे। तो कॉमन रूट के ऊपर ये क्वेश्चन था। अब ये एक छोटी सी बस प्रैक्टिस है, एक ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बताओ जिसके कोफिशिएंट रियल है, जिसके कोफिशिएंट रियल है और एक रूट इसका ये है। तो बच्चों एक रूट अगर ये आ गया ना तो दूसरा रूट पक्का वन माइनस आइटा होगा। तो इन दोनों का क्या निकाल दो? सम निकाल दो। सम आ गया टू और प्रोडक्ट निकालोगे, प्रोडक्ट भी आई थिंक टू ही आएगी, ये भी टू आ गई। तो सम और प्रोडक्ट आ गई तो x square minus sum plus product equal to zero, ये आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन मैं एक बात कहता हूँ, अगर कभी एग्जामिनर ने ये वर्ड ना लिखा, सिर्फ उसने ये कह दिया कि the quadratic equation whose one root is this is, एक ऑप्शन में लिखा मिलेगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड, तो आप हमेशा इसको ऑप्शन को टिक करोगे। इसका मतलब ये होता है कि अगर हम ये कहें ना कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसी है जिसका एक रूट वन प्लस अल्फा है, तो पक्का ये नहीं होता कि दूसरा root one one minus iota होगा, अल्फा नहीं आयोटा। वो तभी होता है जब उसके कोफिशिएंट जो होते हैं ए बी सी वो रियल होते हैं। आप एनसीईआरटी की बुक उठाओगे कॉम्प्लेक्स नंबर में फिफ्थ चैप्टर में, वो ऐसे इक्वेशन मिलेगी आपको टू एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री आयोटा एक्स और प्लस में नाइन। अब मैं ये गारंटी नहीं दे रहा कि इस इक्वेशन के रूट भी पेयर में लाई करते हैं, जैसे एक रूट अगर अल्फा प्लस बीटा आ गया तो दूसरा रूट अल्फा माइनस बीटा आएगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है हो जाए, बट इसकी गारंटी नहीं है, क्योंकि इसके जो कोफिशिएंट है ना बच्चों, ये कोफिशिएंट तीनों, ये तीनों के तीनों रियल होने चाहिए, बट इसमें तो देखो ये रियल नहीं है, ये नॉट रियल. तो अगर ये रियल नहीं है तब ऐसी कंडीशन नहीं होती कि एक रूट अगर ये है तो दूसरा रूट ये होगा। तो मैं ये कह रहा हूँ अगर एग्जामिनर ने थोड़ा सा लेवल हाई बनाना पेपर का होगा तो वो ये वर्ड नहीं लिखेगा रियल कोफिशिएंट, वो सिर्फ ये कहेगा ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बताओ जिसका रूट ये है एक। तो आप कहोगे वन प्लस आयोटा, मतलब मैं ये कह दूँ कि आपको एक ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बताओ जिसका एक रूट टू हो, तो आप कहोगे ऐसी इक्वेशन तो बहुत सारी होती है, तो हम एक कैसे बता दें, तो उसी को तो बोलते हैं can not be determined. Can not be determined का मतलब बिल्कुल ये नहीं होता कि आप उसका आंसर नहीं निकाल सकते, बट आपका मतलब ये होता है कि उसका यूनिक आंसर नहीं निकाल सकते, बहुत सारी इक्वेशन निकाल सकते हैं हम जिसका एक रूट क्या हो वन प्लस आयोटा, क्योंकि दूसरा रूट हम अपनी मर्जी से कुछ भी मान लेंगे, एक रूट वन प्लस आयोटा है तो इक्वेशन तो हम निकाल ही देंगे, ये वाली इक्वेशन है, लेकिन ये कोई बच्चा कोई सी निकालेगा, कोई बच्चा कोई, तो फिर इसका आंसर आ जाएगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड। हर बात को आपको ध्यान से सुनना है कि जो मैं बता रहा हूँ आपको कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पुट किया जा सकता है। एक रूट इस इक्वेशन का फोर है और इस इक्वेशन के रूट बच्चों इक्वल है, तो आप क्यों बताओ, आप ध्यान से देखो इसमें तो p है और यहाँ पे दो वेरिएबल p है, ऊपर वाली इक्वेशन का एक रूट फोर है, तो मैं कहता हूँ यहाँ पे x की वैल्यू को फोर पुट करके p निकाला जा सकता है, और p निकाल के अगर आप यहाँ पुट कर देंगे तो इसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल बचेगा q, और वो कैसे आएगा, इसके रूट इक्वल है, और इक्वल रूट कब होते हैं, जब डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है जीरो। तो देखो कितना आसान क्वेश्चन हो गया। इसमें x को फोर पुट करना है डायरेक्ट, इसमें x को आप फोर पुट करोगे तो p की वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन, पी की वैल्यू माइनस सेवन यहाँ पुट कर दो, बस फटाफट आपको करना है जितना टाइम आप बचा सकते हो, ये आ गया। और इसके रूट क्या है इक्वल, इसके इक्वल रूट्स है तो मैं कहता हूँ डायरेक्ट ही आप क्या कर देना, डी को ज़ीरो पुट कर देना। डी होता है b square minus four into a into c equal to zero, four q equal to forty nine, q आ गया आपका forty nine by four. Quadratic equation के डिफिकल्ट क्वेश्चंस बनाने होंगे ना तो वो ऐसे बना देगा। एक आपको ये भी जान लेगा कि रूट होने का मतलब क्या होता है। रूट होने का मतलब होता है x की वैल्यू है वो फोर, x की वैल्यू यहाँ पुट करो p आ जाएगा, p की वैल्यू यहाँ पुट करोगे तो वेरिएबल बच गया एक, और इस क्वेश्चन में दे रखे हैं इक्वल रूट्स, तो फिर d निकाल के जीरो पुट कर दो। देखो या तो इक्वल रूट्स के लिए दो कंडीशन होती है, d अगर जीरो आपसे चेक करवाना चाहेगा वो तो क्या देगा, या तो आपको कहेगा कि रूट्स आर इक्वल, तब आपको d zero put करना है, या आपको ये कहेगा कि जो क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है वो एक परफेक्ट स्क्वायर है। ये बात नोट कर लेना, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन परफेक्ट स्क्वायर है तब भी उसका डी बच्चों क्या होता है, जीरो। उसका रीजन ये होता है, देखो अगर मैं कहूँ आपसे कि x square plus two x plus one, तो इसको आप कहोगे ये तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है। अगर ये परफेक्ट स्क्वायर है तो जो इसकी जीरोज होती है, आप खुद देखना इसकी जो जीरोज होगी वो क्या होगी, जीरोज are, दो जीरोज होती है लेकिन दोनों इक्वल है ना, माइनस वन और माइनस वन। बात वही है, पॉलिनोमियल के जीरो कह लो या इक्वेशन के रूट्स कह लो, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो फिर अगर दोनों रूट्स इसके इक्वल है तब डी क्या होगा, जीरो। तो या तो रूट्स कहेगा वो रियल है, या कहेगा कि जो भी ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है वो एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। जैसे मैं आपको ये क्वेश्चन दे दूं कि ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है x square plus two x minus के के, ये है एफ एक्स, और ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, it is a perfect square, find k। तो बस आप क्या करोगे, इसका डी निकाल के जीरो पुट कर देना और आपका के आ जाएगा। तो ये आपको ऐसा क्वेश्चन भी दे सकता है कि क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन परफेक्ट स्क्वायर हो, तो आप कंफ्यूज मत होना, डी निकाल के जीरो रख देना, आपका आंसर आ जाएगा। या इक्वल रूट्स आ जाए, डी निकाल के जीरो रख देना। और एक बात हमेशा नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, मैंने मॉड्यूल में भी दो तीन क्वेश्चन दे रखे हैं ताकि आप उसकी प्रैक्टिस करो। अगर कभी भी आपको इक्वेशंस में ऐसा बोलते हो ना आपकी स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स करते हो, कई बार क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स करते हो या क्यूबिंग बोथ साइड्स करते हो आप, ऐसा करके और जो लास्ट में आप आंसर निकालते हो, आंसर मान लो आपकी एक्स की वैल्यू आ गई एक थ्री और एक टू, और क्वेश्चन एग्जामिनर ऐसा नहीं पूछेगा कि एक्स की कौन कौन सी वैल्यू है, एग्जामिनर ऐसा पूछेगा how many real values of x are possible, और आपने लास्ट में ये दो वैल्यू निकाल दी और आपने कहा कि टू रियल वैल्यूज पॉसिबल है। अगर आपने बिना सोचे आंसर टू रियल वैल्यूज दे दिया तो 99% क्वेश्चंस में ये आंसर गलत होगा, क्योंकि एग्जामिनर जो क्वेश्चन सेट करेगा ना वो ऐसा ही करेगा कि जो आंसर निकल के आएंगे वो दो, बट होगा उसका आंसर क्या, या तो वन या फिर जीरो। ऐसा क्यों होता है, देखो जब आप किसी इक्वेशन का स्क्वायर करते हो दोनों तरफ तो डिग्री आपकी क्या हो जाती है, पहले से डबल हो जाती है। मान लो x plus two equal to five है और आपने इसका स्क्वायर कर दिया, तो सिंपल सी बात है, ये पहले लीनियर थी, अब क्या बन गई, क्वाड्रेटिक। और लीनियर का रूट कितना होता है बच्चों, एक, और क्वाड्रेटिक के रूट क्या होते हैं, दो। तो बताओ इक्वेशन तो ओरिजिनल ये थी ना, तो इसका रूट तो एक रूट था, आपने इसका स्क्वायर करके इसको बना दिया क्वाड्रेटिक और रूट हो गए दो। बट मैं तो इसका रूट पूछना चाहता था आपसे, तो आंसर तो एक आना चाहिए और आप कहते हो दो है, तो दो तो नहीं हो सकता ना, गलत है, ठीक है। तो मैं यही कह रहा हूँ, जब भी आप स्क्वायर करोगे तो इन पे भरोसा मत करना। तो चेक कैसे करोगे, जो ओरिजिनल इक्वेशन थी ना, original equation put these in original equation. हो सकता है ये दोनों की दोनों वैल्यू सेटिस्फाई कर जाए ओरिजिनल इक्वेशन में, हो सकता है इनमें से एक करे या एक भी ना करे। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, जब भी स्क्वेयरिंग करोगे जो लास्ट में आंसर आएँगे उन पे बिल्कुल भरोसा मत करना, ओरिजिनल इक्वेशन के अंदर पुट करना, जो वैल्यू इनमें से सेटिस्फाई करेगी वही आपको माननी है, बाकी को नेग्लेक्ट कर देना। ठीक है, तो इतना पढ़ लो, बाकी फिर हम कल करेंगे। इस तरह से हम हर संडे चार पाँच घंटे पढ़ेंगे ना तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। यहाँ से तैयारी तो होगी होगी सिलेबस की, और बातें मैं चाहता हूँ जो क्लास में नहीं बता सकते लिमिटेड टाइम के अंदर, वो आप सीखो, ताकि पेपर में कुछ भी पूछा जाए ना आपसे तो आप आंसर दे दोगे उसका। ठीक है, अब तो फिनिश कर दें। इस बच्चे।